सिंदरी खाद कारखाने की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना में की गई थी? तो ये जो है प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन में की गई थी। और सिंदरी खाद कारखाना कहाँ है? धनबाद में है। इसकी स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में प्रथम पंचवर्षीय योजना के तहत। ये बहुत ही ज़्यादा वीवीआई इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो फिर से देखिए, इसका फैक्ट्स देखिए कि इकतीस दिसंबर दो हज़ार दो को भारी नुकसान के कारण यह जो है सिंदरी खाद कारखाना बंद हो चुका था, लेकिन फिर से यह प्रारंभ हुआ, स्टार्ट हुआ और स्टार्ट करने वाले भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा फिर से यह प्रारंभ की गई अट्ठाईस मई दो हज़ार अठारह में। तो दोस्तों, इस वीडियो में आप देखेंगे super fast revision of Jharkhand geography छह सौ एमसीक्यू के साथ एक भी प्रश्न आपका नहीं छूटेगा। झारखंड के कोई भी एग्जाम दीजिए, आप जेपीएससी दीजिए, यूपीएससी दीजिए, झारखंड से एक भी प्रश्न नहीं छूटने वाले हैं जियोग्राफी से। तो आपका स्वागत है ad Jharkhand classes में, आपका स्वागत है ad Jharkhand classes में। और अभी तक आप लोगों ने नागपुरी क्लास नहीं किया है तो ad Jharkhand classes से कर ले। All video are free on YouTube, ठीक है। भुवनेश्वर अनुज जो नागपुरी लोक साहित्य है भुवनेश्वर अनुज का, नागपुरी लोक संगीत है गिरधारी राम गोंजू का, दोनों बुक का वन लाइनर और एमसीक्यू अपलोडेड है वीडियो। और कुछ दिन में बुक भी आने वाला है ad Jharkhand classes के नाम से। तो चलिए हम बिना टाइम बर्बाद किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले मैं बता दूं, सफलता का मार्ग थोड़ा कठिन जरूर होगा, सफलता का मार्ग थोड़ा कठिन जरूर होगा, पर सफलता मिलने के बाद आपका जीवन सबसे सुखद होगा। तो इसी के साथ चलिए सुपर फास्ट रिवीजन के साथ, जो ये जिंदगी बदल देगी। कभी भी आपका एक भी प्रश्न नहीं छूटिए छूटेगा, एकदम नहीं छूटेगा, क्योंकि ये आप वीडियो उस टाइम भी देख सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो हॉस्टल में रहकर पढ़ाई करते हैं, रूम लेकर पढ़ाई करते हैं, तो वो खाना बनाने टाइम भी, घूमने समय भी, किसी भी समय यह ऑडियो डाउनलोड कर लीजिए या फिर वीडियो देखिए, किसी भी समय वह सुन सकते हैं। तो चलिए फर्स्ट है झारखंड के परिचय से total fast super fast revision है। डिटेल्स में देखना हो तो आप डिटेल्स पूरा देख सकते हैं। एक एक वीडियो मैप से पढ़ाया गया है झारखंड और पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। तो चलिए, झारखंड राज्य विश्व के मानचित्र पर कौन से गोलार्ध में अवस्थित है? तो यह है ना उत्तरी गोलार्ध में। चलिए नेक्स्ट, झारखंड राज्य का निर्माण बिहार के कितने प्रतिशत अलग करके किया गया है? तो छियालीस प्रतिशत, है ना। झारखंड का अक्षांशीय विस्तार कितना है? तीसरा नंबर प्रश्न है, झारखंड का अक्षांशीय विस्तार कितना है? इक्कीस डिग्री अंठावन मिनट दस सेकेंड से पच्चीस डिग्री अट्ठारह मिनट उत्तरी अक्षांश की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये सुपर फास्ट रिवीजन है सुनने के लिए, नो बकबक, सिर्फ पढ़ाई। चौथा नंबर प्रश्न है, झारखंड का देशांतरीय विस्तार क्या है? तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट पचास सेकेंड से सतासी डिग्री संतावन मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य। पांचवा नंबर प्रश्न है, झारखंड राज्य का विस्तार उत्तर से दक्षिण, यानी कि सपोज ये आपका झारखंड हो गया, ठीक है, ये आपका झारखंड हो गया, तो यह जो पूछ रहा है उत्तर से, यानी कि सबसे मैप में एन ऊपर होता है, उत्तर ऊपर होता है, एस इधर होता है और पूर्व इधर होता है, वेस्ट इधर होता है। जब आपको मैप पढ़ाए थे तो सारा चीज़ बता दिया गया था, है ना। तो ये देख लीजिए, यानी कि इसकी जो लंबाई है कितना है, तीन सौ अस्सी किलोमीटर है। नेक्स्ट, झारखंड का पूर्व से पश्चिम तक का विस्तार कितना है? चार सौ साठ किलोमीटर। ये देखिए इधर से पूर्व से पश्चिम ये वाला, ये वाला जो चीज़ है चार सौ साठ किलोमीटर है, ठीक है। सेवन नंबर प्रश्न है, क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड राज्य भारत का कैवा राज्य है? तो पंद्रहवां बड़ा राज्य है। कैवा बड़ा राज्य है? पंद्रहवां बड़ा राज्य है। नेक्स्ट, झारखंड का राज्य का, झारखंड राज्य का कुल क्षेत्रफल कितना है? उनासी हजार सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर, उनासी हजार सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड राज्य क्षेत्रफल, जो झारखंड राज्य का क्षेत्रफल है देश के कुल क्षेत्रफल का कितना है? तो 2.42 प्रतिशत है, है ना। कितना है? 2.42 प्रतिशत, ठीक है। चलिए दस नंबर प्रश्न है, झारखंड राज्य की कुल जनसंख्या कितनी है? झारखंड राज्य की कुल जनसंख्या कितनी है? तो देख लीजिए दोस्तों कितना है, इकाई दहाई। बस आपको इसको लाख करोड़ों में मत याद रखिए, बस आप एक मोबाइल नंबर याद कर लीजिए। क्या याद कीजिए? मोबाइल नंबर। कैसे याद करना है तो देख लीजिए, देखिए बत्तीस अंठानवे इक्यासी चौंतीस, बत्तीस अंठानवे इक्यासी चौंतीस, आपको यही रट लेना है। एक मोबाइल नंबर है, दो अंक कम ही है, तो बत्तीस अंठानवे इक्यासी चौंतीस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्यारह नंबर प्रश्न देखते हैं, झारखंड राज्य की, है ना, क्वेश्चन है, झारखंड राज्य की जनसंख्या देश की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? तो यह है 2.72। जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड का देश में चौदहवें स्थान पर अवस्थित है, चौदहवां स्थान। और कितना प्रतिशत है? 2.72। बहुत बार प्रश्न आ चुका है, एकदम वीवीआई एकदम। चैनल को अगर आप वीडियो देख रहे हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, ठोकिए चैनल और वीडियो को देखिए। चलिए बारह नंबर प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वीवीआई, ठीक है, सभी एग्जाम में आने वाले प्रश्न है। तो देख लीजिए, झारखंड राज्य की सीमा है ना देश के कितने राज्यों को स्पर्श करती है? तो पांच। कौन कौन सा? उत्तर में बिहार है ना, दस जिला को स्पर्श करती है। उड़ीसा यानी दक्षिण में उड़ीसा, ठीक है, पूर्व में पश्चिम बंगाल तथा पश्चिम में छत्तीसगढ़ और पश्चिम में जो है एक उत्तर में उत्तर प्रदेश, ठीक है, पांच होता है। आप मैप पढ़ लीजिए, पूरा कंफर्म हो जाइएगा। तेरह नंबर प्रश्न है, झारखंड राज्य भौगोलिक सीमा समुद्र को स्पर्श करती है या नहीं? नहीं करती है। क्यों भाई? तो देख लीजिए, झारखंड एक स्थल, स्थलबद्ध ना क्या है, स्थल पर लैंड लॉक भू आवेष्टित राज्य है। कहने का मतलब क्या चीज है, क्या चीज है? मतलब कि केवल भूमि से ही घिरा हुआ है यह, है ना। इसके साथ साथ लैंडलॉक और कौन कौन से हैं राज्य? तो देखिए हरियाणा, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश, तीन और राज्य हैं जो स्थलबद्ध है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, झारखंड राज्य का आकार कैसा है? चतुर्भुजाकार, हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। क्योंकि इसमें झारखंड ज्योग्राफी का सुपर फास्ट रिवीजन है तो इसमें डिटेल्स नहीं बताया जाएगा। अगर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करते हैं तो एक और वीडियो डिटेल्स के साथ बता दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए, यह सुपर फास्ट रिवीजन है because exam नज़दीक आने वाले हैं और कभी भी एग्ज़ाम हो सकते हैं। ये झारखंड सरकार क्या करती है क्या नहीं करती है वो तुरंत ही कर देती है, ठीक है। इसलिए एकदम तलवार पजा कर रखिए और आए तो एकदम घोंप दीजिए लक्ष्य को, ठीक है। चलिए, तो झारखंड की जलवायु कैसी है? तो झारखंड की जो जलवायु है वह कैसी है? मानसूनी है। झारखंड का औसत वार्षिक वर्षा कितना है? 140 सेंटीमीटर। सत्रह नंबर प्रश्न क्या कहता है, है ना, वह रेखा कौन है जो झारखंड के राज्य के बिल्कुल मध्य से होकर गुजरती है? तो देख लीजिए कर्क रेखा। कौन कौन जगह से झारखंड में होकर गुजरती है, देख लीजिए, ध्यान से सुनिएगा। झारखंड राज्य के लातेहार के नेतरहाट से, लोहरदगा के किस्को से, गुमला, रांची के कांके से तथा ओरमांझी और रामगढ़ के बोला जिले से कर्क रेखा गुजरती है। कहाँ कहाँ से, फिर से एक बार सुन लीजिए, नेतरहाट से, है ना, किस्को से, अब देखिए गुमला, रांची के कांके से और ओरमांझी होते हुए रामगढ़ के बोला जिले से होते हुए, ठीक है, तो झारखंड में इस तरह कर्क रेखा गुजरती है। ये वीवीआई है, इसको आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। अठारह नंबर प्रश्न क्या कहता है, झारखंड राज्य का कितना जिला बिहार राज्य से जुड़ा हुआ है? ये सब बताने की जरूरत नहीं है, मैप देख लीजिए, सब कंफर्म हो जाइएगा। मैप का क्लास करा दिया गया है, ठीक है। इसे सुपर फास्ट तो दस जिलों से स्पर्श करती है। नेक्स्ट, दस जिला से स्पर्श करती है। नेक्स्ट है उन्नीस नंबर प्रश्न, झारखंड राज्य का कितना जिला पश्चिम बंगाल से जुड़ा हुआ होता है, स्पर्श करता है? तो दस, यानी कि झारखंड और ये जो बिहार और पश्चिम बंगाल है दस दस जिला टच करता है, ठीक है। नेक्स्ट बीस नंबर प्रश्न है, झारखंड राज्य का छत्तीसगढ़ से कितना जिला जुड़ा हुआ है? तो चार जिला जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और यह क्वेश्चन कैसा लग रहा है ये भी कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा। और भी MAIRATHON CLASS, ये है MHA MAIRATHON, ये है MHA MAIRATHON CLASS। और भी जैसे पॉलिटी हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, उसका भी मैराथन आना चाहिए या नहीं आप लोग जरूर बोलिएगा। तो झारखंड राज्य का कितना जिला उड़ीसा से जुड़ा हुआ है, स्पर्श करता है? तो चार जिला, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बाईस नंबर प्रश्न है, झारखंड जिला गढ़वा कितने राज्यों को स्पर्श करती है? तो गढ़वा जो है, है ना, कितने? उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार तीनों को स्पर्श करती है, तीन राज्यों को स्पर्श करती है, ठीक है। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश की सीमा को स्पर्श करने वाला एकमात्र जिला कौन है? तो यह गढ़वा है। यहाँ कैसे कर दिए? नेक्स्ट चौबीस नंबर प्रश्न है, झारखंड के दो जिला कौन है जो किसी भी राज्य को स्पर्श नहीं करती? झारखंड के दो जिला वह कौन है जो राज्य की सीमा को स्पर्श नहीं करती है, किसी भी राज्य की सीमा को स्पर्श नहीं करती है? तो वह है खूंटी और लोहरदगा। पच्चीस नंबर प्रश्न क्या कहता है, झारखंड राज्य की सबसे लंबी सीमा किसके साथ लगती है? तो बिहार के साथ लगती है। छब्बीस नंबर प्रश्न है, झारखंड राज्य की कुल कितने पड़ोसी राज्य से सीमा को सीमा से जुड़ी हुई है या स्पर्श करती है? तो पाँच, सिर्फ पाँच, है ना। सत्ताईस नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, देख लीजिए, झारखंड राज्य का अधिकांश चट्टानों का विस्तार किस दिशा में है? तो पूरा पूरब से पश्चिम दिशा की ओर है। नोट अपवाद है, सिंहभूम में स्थित चट्टानें राज्य के एकमात्र ऐसे चट्टान हैं जिनका विस्तार दक्षिण पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर है, है ना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। अट्ठाईस नंबर प्रश्न, छोटा नागपुर का सबसे ऊंचा स्थान क्या कहलाता है? पाट कहलाता है। क्या कहलाता है? पाट कहलाता है। नेक्स्ट उनतीस नंबर प्रश्न है, झारखंड की सबसे ऊंची चोटी पारसनाथ सम्मेद शिखर, है ना, इसी को सम्मेद शिखर कहते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड की एकमात्र नदी कौन सी है जो बरसाती नहीं है? बरसाती नहीं है तो सोन नदी। सोन नदी कहाँ से निकल कर आती है? अमरकंटक की पहाड़ी से। और यह अमरकंटक की पहाड़ी कहाँ है? जल्दी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट लिखे। मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, दोनों में से जल्दी बताइए। इकतीस नंबर प्रश्न है, झारखंड की सभी नदियां बरसाती हैं या नहीं? तो यह है जो गर्मी के दिनों में प्रायः सूख जाते हैं। तो झारखंड की सभी नदियां क्या है? बरसाती हैं। क्यों? क्योंकि यह गर्मी के दिनों में प्रायः सूख जाती है, ठीक है। बत्तीस नंबर प्रश्न है, झारखंड की राज्य की जलवायु कैसी है? उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, देख लीजिए नोट्स। झारखंड में दक्षिण पश्चिम मानसून की ना दोनों शाखाओं द्वारा वर्षा होती है, यानी कि झारखंड में दक्षिण पश्चिम मानसून की दोनों शाखा है ना, दोनों शाखा के द्वारा ही वर्षा होती है। तैंतीस नंबर प्रश्न है, झारखंड की मिट्टियाँ जो है विशिष्ट प्रकार की क्यों है? क्योंकि चट्टानों के अक्षरों से प्राप्त अवशेषों से निर्मित होने के कारण, ठीक है, इसीलिए वह क्या है, वह है एकदम विशिष्ट मिट्टियाँ हैं, ठीक है। चौंतीस नंबर प्रश्न है, झारखंड में खनिज की बहुलता के कारण झारखंड का भौगोलिक उपनाम क्या है? तो झारखंड का रूर प्रदेश। पैंतीस नंबर प्रश्न, झारखंड उत्पादन की दृष्टि से झारखंड का देश में कैवा स्थान है? खनिज उत्पादन की दृष्टि से याद रखिएगा तीसरा स्थान है। अगला अगला प्रश्न है, मूल्य की दृष्टि से भारत की कुल खनिज उत्पादन झारखंड का कितना हिस्सा है? 26 परसेंट। एकदम ये सब वीवीआई प्रश्न है, ये सब छोड़िएगा नहीं, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। नेक्स्ट, भारत, ये तो बहुत बार प्रश्न आ चुका है, इस बार लैब असिस्टेंट में भी आया था। भारत के कुल खनिज का उत्पादन है ना, झारखंड का हिस्सा कितना है? 40 परसेंट है। भारत में, भारत के कुल खनिज का उत्पादन झारखंड में कितना है हिस्सा कुल? तो 40 परसेंट है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट कितना है? भारत के कोयले भंडारण में झारखंड का हिस्सा कितना है? भारत के कोयले भंडारण में झारखंड का हिस्सा कितना है? 27 परसेंट। उनचालीस नंबर प्रश्न है, झारखंड राज्य के सर्वाधिक क्षेत्र वाले जिला कौन है? पश्चिम सिंहभूम, बहत्तर सौ चौबीस वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट, झारखंड के न्यूनतम क्षेत्र वाले तीन जिले निम्न में से कौन कौन है? तो देखिए ये सभी हैं, रामगढ़ तेरह सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर, लोहरदगा पंद्रह सौ दो किलोमीटर, पाकुड़ अठारह सौ एक वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट इकतालीस नंबर प्रश्न, झारखंड का कुल भूमि कितना वर्ग किलोमीटर है? तो तेईस हजार सात सौ इक्कीस वर्ग किलोमीटर है ना। कुल क्या चीज़ है ये? वन भूमि क्षेत्र है उनतीस पॉइंट सेवन सिक्स है ना, यहाँ कुल वन भूमि होगा, वन छूट गया है। नेक्स्ट, झारखंड का ग्रामीण क्षेत्रफल कितना होता है? सतहत्तर हजार नौ सौ बाईस वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट, झारखंड में कुल सारी क्षेत्रफल कितना है, है ना, कुल जो शहरी क्षेत्रफल, यहाँ सारी नहीं होगा शहरी है, कुल शहरी क्षेत्रफल कितना है, यानी 24 परसेंट इधर है और उधर पचहत्तर पॉइंट समथिंग, यानी कि एट नाइन या एट फाइव है, तो हम लोग इसे छिहत्तर ही मानते हैं, यानी कि छिहत्तर और कितना है 24 परसेंट है, तो ये सत्रह सौ बानवे वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग।
झारखंड की भूगर्भिक संरचना। देखिए इसमें कोई भी झारखंड का एग्जाम दीजिए, इससे दो प्रश्न आते ही आते हैं, इसलिए जितने भी प्रश्न हैं सारे प्रश्न को रट लीजिएगा। नेक्स्ट चौवालीस नंबर प्रश्न क्या कहता है, छोटा नागपुर का पठार आग्नेय अवसादी तथा रूपांतरित चट्टानों का संबंध कौन काल की चट्टानों से है? इस प्रकार के प्रश्न आप बहुत देखे होंगे, आप लोगों ने बहुत एग्जाम दिए हैं झारखंड के, तो आप लोग समझ रहे होंगे कि कौन प्रश्न कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो देखिए आर्कियन कालीन चट्टान से संबंधित है, आर्कियन काल के चट्टानों से। आर्कियन 45 नंबर प्रश्न है, आर्कियन कालीन चट्टान को किन दो चट्टानों में वर्गीकरण किया जा सकता है? तो आर्यन क्रम की चट्टानें और धारवाड़ क्रम की चट्टानें। नेक्स्ट 46 नंबर प्रश्न है, झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2019 से 20 के अनुसार राज्य के कितने प्रतिशत भूभाग पर आदमी और रूपांतरित चट्टानों का विस्तार है? तो 85 प्रतिशत, कितना? पचासी प्रतिशत है। सैंतालीस नंबर प्रश्न है, आर्कियन, आर्कियन की चट्टाने का निर्माण कैसे होता है? तो गर्म और तरल लावा के जमाव से निर्मित ग्रेनाइट चट्टान है। क्या है? गर्म और तरल लावा के जमाव से निर्मित ग्रेनाइट चट्टान है। ठीक है, नेक्स्ट 48 नंबर प्रश्न, धारवाड़ क्रम चट्टान का विकास किस प्रकार हुआ है? फिर से प्रश्न पढ़िए, धारवाड़ क्रम चट्टान का विकास किस प्रकार हुआ है? आर्कियन क्रम की चट्टानों के अपरदन, अपरदन बोल रहा है, अपरदन और निक्षेपण के फलस्वरूप क्या बना है? धारवाड़ क्रम की चट्टाने का विकास हुआ है। ये प्रश्न बहुत बार पूछा जा चुका है दोस्तों, ये प्रश्न बहुत बार पूछा जा चुका है। आप लोग बोर ना होंगे क्योंकि मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती। ठीक है, एकदम लगे रहिए, जिस टाइम वैकेंसी आए एकदम हमेशा हम बोलते आ रहे हैं, ठान लो कुछ कर गुजरने की, बिना कुछ किए कुछ होता नहीं, कुछ करना है तो मेहनत स्मार्ट वर्क के साथ करना होगा, है ना। तो चलिए, धारवाड़ क्रम की चट्टाने का विकास किस प्रकार हुआ है? तो आर्कियन क्रम की चट्टाने के अपरदन से हुआ है। इसको एकदम वीवीआई कर ले दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्रम, नेक्स्ट पॉइंट की ओर चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट प्रश्न, धारवाड़ क्रम की चट्टानों को और किस नाम से जाना जाता है? धारवाड़ क्रम की चट्टानों को और किस नाम से जाना जाता है? तो कोल्हान क्रम की चट्टानें, है ना। क्या जाना जाता है? कोल्हान क्रम की चट्टानें। नेक्स्ट, क्योंकि धारवाड़ क्रम की चट्टाने का मूल विस्तार कोल्हान क्षेत्र में अत्यधिक है। नेक्स्ट 50 नंबर प्रश्न क्या कहता है? कौन से चट्टान को लौह अयस्क की प्रचुरता होने के कारण लौह अयस्क की श्रृंखला कहा जाता है? फिर से प्रश्न, कौन से चट्टान को लौह अयस्क की प्रचुरता होने के कारण लौह अयस्क की श्रृंखला कहा जाता है? तो लौह अयस्क की श्रृंखला धारवाड़ क्रम की चट्टाने को कहा जाता है। ठीक है, इक्यावन नंबर प्रश्न है, धारवाड़ क्रम की चट्टाने में किस प्रकार की खनिजों की उपलब्धता होती है? तो देख लीजिए, धात्विक खनिज की, जैसे लोहा, तांबा, बॉक्साइट कहाँ पाया जाता है? लोहरदगा में। निकेल कहाँ? पूर्वी सिंहभूम, ठीक है, निकल पूर्वी सिंह हम लोग ऐसे बोलते हैं ना, सोना, मैग्नीज, चांदी इत्यादि, है ना, धारवाड़ क्रम की चट्टानों से इस प्रकार के धात्विक खनिज निकलते हैं। नेक्स्ट बावन नंबर प्रश्न है, धारवाड़ क्रम की चट्टाने का नामकरण धारवाड़ क्रम की चट्टाने ही क्यों रखा गया है? क्योंकि इस चट्टान का जानकारी सर्वप्रथम कर्नाटक के धारवाड़ जिला से प्राप्त हुआ था, मिला था। तिरपन नंबर प्रश्न क्या कहता है, विंध्यन क्रम की चट्टाने झारखंड राज्य के किस जिला में पाया जाता है? फिर से प्रश्न, विंध्यन क्रम की चट्टाने झारखंड राज्य के किस जिला में पाया जाता है दोस्तों? तो ये पाया जाता है, आप वीडियो को तनिक ना स्किप कीजिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा, एकदम गर्दा उड़ने वाला है इस वर्ष, एकदम गर्दा उड़ा ही देना है, है ना, छा जाना है, एकदम रट्टू तोता नहीं बनना है, बस पढ़ते रहना है। एक बार खाना बनाते, घूमते, सुनते सब आप देख सकते हैं, जो प्रश्न ना आए उसे आप देख सकते हैं। एग्जाम में जाने से पहले ये रिवीजन बहुत अच्छा करा देगा आपको, ये रिवीजन सुपर फास्ट। ओके, तो ये है गढ़वा सोन नदी के क्षेत्र में क्या पाया जाता है? तो विंध्यन क्रम की चट्टानें किस राज्य के जिला में किस क्षेत्र से पाया जाता है? तो गढ़वा सोन नदी के क्षेत्र से विंध्यन क्रम की चट्टानें मूलतः रोहतास के पठार के दक्षिण से प्राप्त होता है। चौवन नंबर प्रश्न क्या कहता है, पारसनाथ पहाड़ी का उत्थान किस काल में हुआ था? देखिए कितना मस्त प्रश्न है, पारसनाथ पहाड़ी का उत्थान किस काल में हुआ था? तो विंध्यन क्रम की चट्टान काल में हुआ था। किस काल में? विंध्यन क्रम की चट्टान में, ठीक है। नेक्स्ट पचपन नंबर प्रश्न है, विंध्यन क्रम की चट्टाने का निर्माण कैसे हुआ? तो अवसादों के जमाव से। नेक्स्ट गोंडवाना क्रम के चट्टानों का निर्माण कैसे हुआ? दामोदर घाटी के तलछट से उत्पन्न हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं, किस क्रम की चट्टाने में कोयला के भंडार के साथ साथ ही बलुआ पत्थर की परत पाई जाती है? तो गोंडवाना क्रम की चट्टान। नेक्स्ट अंठावन नंबर प्रश्न, झारखंड के प्रमुख कोयला निक्षेप का निर्माण कौन से चट्टान से होता है? कोयला बोल रहा है, कोयला निक्षेप का निर्माण किस चट्टान से होता है? तो गोंडवाना क्रम की चट्टान। कर्म नहीं होगा, क्रम होगा, ठीक है। इसीलिए झारखंड को खनिज होने के कारण, कोयला होने के कारण इसे रत्न गर्भा भी कहा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग, है ना। नेक्स्ट जो प्रश्न है, झारखंड राज्य में, है ना, खनिजों का मूल्य सालाना कर कितना है, यानी कि मूल्य सालाना जो है कितना है, तो पंद्रह हजार करोड़ है। कितना है? पंद्रह हजार करोड़ है। ये शायद आईआरबी की पंचायत सचिव में एक क्वेश्चन पूछा हुआ था, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, किसी में भी हो। चलिए साठ नंबर प्रश्न है, खनिज कौन सेल से उत्पन्न होता है? Archaean cell. Next इक्यावन इकसठ नंबर प्रश्न, गोंडवाना क्रम की चट्टाने का विस्तार झारखंड के किन किन जिलों में है? तो गिरिडीह, राजमहल की पहाड़ी तथा उत्तर कोयल नदी घाटी के क्षेत्र में। नेक्स्ट बासठ नंबर प्रश्न है, आगे और भी इंटरेस्टिंग और आप ना जान रहे हो वैसा प्रश्न आगे दिया हुआ है। हिमालय के उत्थान और उसके प्रभाव को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? तीन भागों में। नेक्स्ट, हिमालय का प्रथम उत्थान का संबंध किस काल से है? उत्तर मायोसिन काल से है। नेक्स्ट, झारखंड की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति का प्रतिशत कितना है? छब्बीस पॉइंट टू प्रतिशत दो हज़ार ग्यारह जनगणना के अनुसार। नेक्स्ट, झारखंड का कुल जनसंख्या अनुसूचित जाति यानी एससी, ठीक है, का प्रतिशत कितना है? बारह पॉइंट वन प्रतिशत है गणना के अनुसार। झारखंड की पुरुष जनसंख्या कितनी है? तो एक करोड़ उनहत्तर लाख तीस हजार तीन सौ पंद्रह, है ना। चलिए महिला का देखते हैं, तो महिला का कितना है? एक करोड़ साठ लाख सत्तावन हजार आठ सौ उन्नीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड की जनसंख्या घनत्व कितना है? चार सौ चौदह वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट, झारखंड का लिंग अनुपात कितना है? नौ सौ अड़तालीस प्रति हजार पुरुष। कहने का मतलब है एक हजार पुरुष पर कितने महिलाएं हैं? नौ सौ अड़तालीस। तो भाई मैनेज कैसे होता है? मैनेज बहुत है करने का, ठीक है। सत्तर नंबर प्रश्न देखते हैं, दो हज़ार एक से 2011 के बीच में झारखंड की जनसंख्या में कितना प्रतिशत की वृद्धि दर्ज हुई है? तो बाईस पॉइंट फोर टू प्रतिशत, ठीक है। इकहत्तर नंबर प्रश्न है, झारखंड की साक्षरता प्रतिशत कितना है? छियासठ प्रतिशत फोर वन या फिर छिहत्तर समथिंग है। जल्दी ये कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। झारखंड में पुरुष साक्षरता दर कितना है? छिहत्तर पॉइंट एट फोर प्रतिशत। झारखंड में महिला साक्षरता दर कितना है? फिफ्टी फाइव पॉइंट फोर प्रतिशत। सेवेंटी फोर नंबर प्रश्न है, झारखंड का सर्वाधिक साक्षर जिला कौन सा है? झारखंड का सर्वाधिक साक्षर जिला कौन है? रांची। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड का न्यूनतम जिला कौन सा है? पाकुड़। झारखंड के किस जिले में जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है? धन धनबाद में। सतहत्तर नंबर प्रश्न है, झारखंड का न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला है ना, और अधिकतम कौन है? धनबाद, न्यूनतम सिमडेगा। झारखंड का अठहत्तर नंबर प्रश्न, झारखंड का उच्च लिंग अनुपात वाला जिला पश्चिम सिंहभूम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग।
झारखंड का कम लिंगानुपात वाला जिला कौन है? धनबाद। ठीक है, जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड का सबसे बड़ा जिला कौन है? रांची। जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड का सबसे बड़ा जिला कौन है? तो रांची है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन इक्यासी नंबर प्रश्न है, जन जनगणना की दृष्टि से झारखंड का सबसे छोटा जिला कौन सा है? लोहरदगा। नेक्स्ट, झारखंड में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई कितनी है? तो तैंतीस सौ सड़सठ किलोमीटर। ठीक है, कब तक? 31 अक्टूबर 2020 तक। नेक्स्ट, झारखंड की सबसे लंबी राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सी है? एन एच तैंतीस। झारखंड में राजकीय राजमार्गों की कुल लंबाई कितनी है? 1232 किलोमीटर, 31 अक्टूबर 2020 तक का। यह उसी का ये है, मतलब सूचना जो होता है, जो लिस्ट होता है वही का है, इसके अनुसार, है ना। झारखंड में कुल विद्युत मांग कितनी है? तो देख लीजिए बारह आठ सौ तीन point three five million unit, ये 2019 और 20 का रिपोर्ट है। ठीक है, 86 नंबर प्रश्न है, झारखंड में झारखंड में 86 नंबर प्रश्न है, झारखंड में प्रति व्यक्ति विद्युत की खपत कितनी होती है? 938 यूनिट, राष्ट्रीय औसत 1208 यूनिट 2018-19 के रिपोर्ट के तहत। झारखंड में सतासी नंबर प्रश्न, झारखंड राज्य में दुधारू जानवरों यानी कि गाय एवं भैंसों की संख्या कितनी है? 99.16 लाख है। ओके, 88 नंबर प्रश्न है, झारखंड में सालाना दूध उत्पादन कितना होता है? 18.12 लाख टन। ओके, नेक्स्ट प्रश्न है, झारखंड में प्रति व्यक्ति दूध की उपलब्धता कितनी है? तो 177 ग्राम, है ना। कितना? 177 ग्राम। कितना? 177 ग्राम है जो प्रति व्यक्ति ना, एक व्यक्ति 177 ग्राम। ठीक है, तो इतना दूध आता कहाँ से है भाई? Next, Tata iron and steel, है ना, Tata iron and steel company limited में कोयले की आपूर्ति कहाँ से की जाती है, है ना? तो ये की जाती है धनबाद के जामाडोबा और सिजुआ से, है ना। कहाँ से? टाटा यानी कि TISCO, Tata iron steel company limited में कोयले की आपूर्ति कहाँ से होती है? अब आप सोच रहे होंगे कि हम इसका डिटेल्स बताते कि इसकी स्थापना इतना में हुआ था, उसका स्थापना इतना में हुआ था, ये किए थे जमशेदजी टाटा, कौन किए थे। अरे भाई, आगे एक एक चीज़ का एक एक पॉइंट का एमसीक्यू बनाया हुआ है, इसीलिए आपको बोले कि that's the super fast revision. Okay, एक भी प्रश्न नहीं छोड़ा गया है, ठीक ना। चलिए अब टिस्को 91, टिस्को को वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? टाटा स्टील, है ना।
किस नाम से जाना जाता है? टाटा स्टील। बानवे नंबर प्रश्न क्या कहता है? झारखंड में टीन प्लेटो कंपनी ऑफ इंडिया की स्थापना, tin plate company of India की स्थापना कब और कहाँ हुई थी? तो ये tin plate company of India की स्थापना 1920 में गोलपुरी जमशेदपुर में हुआ था। कहाँ? गोलपुरी जमशेदपुर में 1920 ईस्वी में हुआ था tin plate company of India की स्थापना। ओके, नेक्स्ट, टाटा मोटर्स कहाँ स्थापित है? तो जमशेदपुर में। टेलको को वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? टेलको को वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? टाटा मोटर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है ना, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पंचानवे नंबर प्रश्न, बोकारो इस्पात संयंत्र की स्थापना किसके सहयोग से की गई है? तो पूर्व सोवियत संघ के सहयोग से। झारखंड के किस नगर को स्टील नगर कहा जाता है? तो यह कहा जाता है स्टील नगर जमशेदपुर को। किसे कहा जाता है? जमशेदपुर को। बोकारो इस्पात संयंत्र की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के तहत हुई थी? तीसरी पंचवर्षीय योजना। और तीसरी पंचवर्षीय योजना कब हुई थी ये आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, बोकारो इस्पात संयंत्र में उत्पादन किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? बहत्तर ईस्वी में, उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में। 99 नंबर प्रश्न, बोकारो इस्पात संयंत्र किसके अधीन कार्यरत है? तो भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड के अंदर कार्यरत है, यानी कि कार्यरत है यानी कि कार्य करता है इसके अंडर। ओके, 100 नंबर प्रश्न है, यानी कि सौवां hundred, heavy engine corporation Jharkhand के किस शहर में स्थापित है? रांची। एचईसी की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के तहत हुआ था? उन्नीस सौ अंठावन में द्वितीय पंचवर्षीय योजना के तहत हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न 102 नंबर, इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन यानी कि एचईसी की स्थापना किन देशों के सहयोग से की गई? सोवियत संघ और चेकोस्लोवाकिया के सहयोग से। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम। नेक्स्ट प्रश्न क्या कहता है? एचईसी में उत्पादन किस वर्ष प्रारंभ हुआ? उत्पादन पूछ रहा है उन्नीस ईस्वी में। 104 नंबर प्रश्न है, भारत के किस प्रधानमंत्री ने एचईसी को भारत का आधुनिकीकरण उद्योगों का मंदिर कहा? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। भारत का सबसे बड़ा विस्फोटक कारखाना कहाँ है? गोमिया में है। 106 नंबर प्रश्न है, इंडिया एक्सप्लोसिव फैक्ट्री की स्थापना कब और कहाँ की गई थी? तो देख लीजिए गोमिया में 5 नंबर 1955 को की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट 107 नंबर प्रश्न, झारखंड में एल्युमिनियम का कारखाना कब एवं कहाँ स्थापित हुआ था? 1938 ईस्वी में मूरी रांची में हुआ था। कहाँ है मूरी, है ना? तो देख लीजिए आप लोग झारखंड देख लीजिए, सपोज ये झारखंड है, ठीक है, और देखिए यहाँ तो रांची है, तो यही कोना में है मुरी, तो यही 1938 में एल्युमिनियम कारखाना शुरुआत हुई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का प्रथम तांबा उत्पादक क्या है? तांबा क्या है? तांबा उत्पादक कारखाना कहाँ स्थापित हुई थी? मूसाबनी 1924 ईस्वी में। और इसका उत्पादन कब से प्रारंभ हुआ था? जल्दी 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 कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। चलिए 109 नंबर प्रश्न है, Birla caustic and chemicals limited कहाँ है? तो रेहला गढ़वा रोड में। 110 नंबर प्रश्न, झारखंड में औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण की संख्या चार है, है ना, चार है। कितना आया? बहत्तर में, है ना, बार बार आया कितना? तिहत्तर में, और बार बार आया चौहत्तर में, और ये हुआ एस पी आड़ा जो है ये है 2006 में। तो इस प्रकार से आप याद करेंगे, आपको जल्द ही याद हो जाएंगे, ये ट्रिक है। और अभी तक आप लोगों ने झारखंड का MHA MAIRATHON CLASS योजना हो गया, आपदा प्रबंधन हो गया, बहुत सारी क्लास जैसे जनजाति हो गया और खूट वगैरह वो सब होता है, जनजाति शासन व्यवस्था का अगर MHA MAIRATHON CLASS नहीं देखे हैं तो वो ज़रूर देख लेंगे। झारखंड के किस स्थान पर औद्योगिक विकास केंद्र की स्थापना की गई है? तो बरही हजारीबाग में। नेक्स्ट 112 नंबर प्रश्न, झारखंड सरकार द्वारा नई औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई? झारखंड सरकार द्वारा नई औद्योगिक नीति कब घोषणा की गई? तो अगस्त 2001 में। नेक्स्ट 113 नंबर प्रश्न, झारखंड के कुल जनसंख्या ये बता दिए हैं बत्तीस अंठानवे, है ना, इक्यासी चौंतीस याद रख लीजिए, बहुत ही एक मोबाइल नंबर है, अच्छा है, दो अंक कम है। झारखंड की कुल जनसंख्या भारत की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? जल्दी बताएंगे। ये सब आपको प्रश्न करा दिए गए हैं। This is the super fast revision. तो 2.72% जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड का भारत में कौन सा स्थान है? जनसंख्या चौदहवां। भारत का पंचानवे प्रतिशत से अधिक कोक बनाने योग्य कोयले की खान किस राज्य में अवस्थित है? झारखंड राज्य में। ठीक है, थोड़ा अब हम लोग पेन चेंज कर लेते हैं। नेक्स्ट, झारखंड में प्रथम बार कोयला खनन कहाँ प्रारंभ हुआ था? तो झरिया में। और झरिया कहाँ है ये आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट 118 नंबर प्रश्न, क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड में सबसे बड़ी कोयले की खान कहाँ है? तो कर्णपुरा कोयले की खान। ओके, नेक्स्ट है 119 नंबर प्रश्न, उत्पादन की दृष्टि से झारखंड में बड़ी कोयले की खान कौन है? उत्पादन की दृष्टि से, है ना, हर एक क्वेश्चंस पर ध्यान देना है, तो झरिया कोयले की खान। नेक्स्ट है 120 नंबर प्रश्न, झारखंड का प्रमुख कोयला उत्पादक क्षेत्र दामोदर घाटी कोयला उत्पादक क्षेत्र है।
झारखंड में कोयला खदानों की संख्या तिरसठ, कितना? तिरसठ यानी सिक्सटी थ्री। एक सौ बाईस नंबर प्रश्न, सिंहभूम का जादूगोड़ा क्षेत्र किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? यूरेनियम के लिए। किस लिए? यूरेनियम के लिए। झारखंड में सोने की प्राप्ति कहाँ से होता है? तो कुदरू कोचा सिंहभूम से होता है। ठीक है, नेक्स्ट 124 नंबर प्रश्न है, झारखंड का कौन सा जिला बॉक्साइट उत्पादन के लिए है? तो लोहरदगा। ठीक है, रांची, लोहरदगा, लातेहार आपको याद कराए थे। फिर इधर सरायकेला, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, गुमला, ऐसे याद कराए थे आपको, याद कर लीजिए। ठीक है, 125 नंबर प्रश्न, झारखंड में सर्वाधिक चूना पत्थर की प्राप्ति किस जिले से होती है? झारखंड में सर्वाधिक चूना पत्थर की प्राप्ति किस जिले से होती है? तो ये जो होती है हजारीबाग और रांची से चूना की उपलब्धि सबसे ज़्यादा होती है, है ना। 126 नंबर प्रश्न क्या है, चांदी के उत्पादन में झारखंड का देश में कौन सा स्थान है? है ना, चांदी के उत्पादन में झारखंड का देश में कौन सा स्थान है? दूसरा है। नेक्स्ट प्रश्न, चांदी साफ करने का कारखाना कहाँ स्थापित है? टुडू में। यह टुडू कहाँ है? कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे। 128 नंबर प्रश्न, झारखंड का मुख्य इल्मेनाइट उत्पादक जिला कौन जिला में है? तो रांची में। झारखंड में सर्वाधिक ग्रेफाइट कहाँ पाया जाता है? पलामू में। ठीक है, नेक्स्ट, भारत का मुख्य लाह उत्पादक राज्य कौन है? झारखंड। सीमेंट उद्योग की सर्वप्रथम स्थापना कहाँ हुई थी? जपला में। कब? है ना, इतना में हुआ था। 132, झीका पानी सीमेंट कारखाना कहाँ अवस्थित है? चाईबासा पश्चिम सिंहभूम में सार्वजनिक है। देखिए ये जपला वाला है, 1921 में प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न है, नेक्स्ट प्रश्न है, सार्वजनिक क्षेत्र का भारत का प्रथम उद्यम कौन सा है? तो fertiliser corporation of India limited, Sindri Dhanbad. Okay, next 134 number प्रश्न, भारत में प्रथम उर्वरक संयंत्र कहाँ लगाया गया? सिंदरी धनबाद। नेक्स्ट, सिंदरी कार सिंदरी खाद कारखाना की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के तहत हुई? तो प्रथम पंचवर्षीय योजना के तहत। भारी नुकसान के कारण 31 दिसंबर 2002 को बंद कर दिया गया और भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा फिर से यह प्रारंभ किया गया 28 मई 2018 को। नेक्स्ट 136 नंबर प्रश्न, झारखंड में रासायनिक खाद बनाने का कारखाना कहाँ स्थापित है? सिंदरी में। भारत का सबसे बड़ा खाद कारखाना कौन है? सिंदरी खाद कारखाना। नेक्स्ट, झारखंड में स्थापित सर्वप्रथम आधुनिक उद्योग कौन सा है? लोहा और इस्पात उद्योग। नेक्स्ट नंबर प्रश्न है, झारखंड में इस्पात कारखाना कहाँ कहाँ अवस्थित है? तो जमशेदपुर और बोकारो में है। भारत का प्रथम लौह इस्पात कारखाना कहाँ स्थित है? भारत का प्रथम लौह इस्पात कारखाना कहाँ स्थित है? तो जमशेदपुर साकची में। टिस्को है ना, टिस्को की स्थापना कब और कहाँ की गई थी? आपको सारा चीज़ बताया जा रहा है सुपर फास्ट इसीलिए बोला गया है क्योंकि छोटे-छोटे एकदम अच्छे से एमसीक्यू बनाया गया है, एक भी प्रश्न नहीं छूटने वाले हैं। तो टिस्को की स्थापना 1907 ईस्वी में साकची में जमशेदपुर में हुआ था, ठीक है। Next, Tata iron and steel company limited की स्थापना किसने की? तो जमशेद जी टाटा ने किए थे। टिस्को में पहली बार लोहे का उत्पादन, सबसे पहले लोहा होगा तभी इस्पात होगा, क्योंकि लोहा में ही इस्पात बनाने की प्रक्रिया होती है, कुछ मिलाते हैं जो इस्पात बनता है, ठीक है। तो सबसे पहले लोहा उत्पादन हुआ था टिस्को में 1911 ईस्वी में। Tata iron and steel limited में लौह अयस्क की आपूर्ति कहाँ से होती है? तो लौह अयस्क की ऊपर आपूर्ति जो होती है पश्चिमी सिंहभूम से होती है। दालमा अभ्यारण्य 145 नंबर प्रश्न, दालमा अभ्यारण्य किस जिले में अवस्थित है? तो पूर्वी सिंहभूम। 146 नंबर प्रश्न है, हाथी परियोजना की शुरुआत किस वन्य जीव अभ्यारण्य से हुई है? दालमा वन्यजीव अभ्यारण्य पूर्वी सिंहभूम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बेतला राष्ट्रीय उद्यान किस जिले में अवस्थित है? तो यह लातेहार यानी कि पलामू प्रमंडल में स्थित है। और परमा-, पलामू प्रमंडल में कितने जिले आते हैं? तीन। कौन सा? लातेहार गढ़वा पलामू, लातेहार गढ़वा पलामू, लातेहार गढ़वा पलामू। और अनुमंडल कितने हैं? दो तीन तीन, है ना। 233 याद कराए थे, दो तीन तीन। अनुमंडल कितने हैं? दो तीन तीन, दो तीन तीन। नेक्स्ट एक सौ अड़तालीस नंबर प्रश्न, हजारीबाग अभ्यारण्य किस जिले में अवस्थित है? हजारीबाग में। बिरसा एक सौ उनचास नंबर प्रश्न, बिरसा मृग विहार कहाँ स्थित है? कालामाटी रांची में। नेक्स्ट, इसको याद करने का ट्रिक, जो मृग है ना, यानी वह काला है, जो मृग है वह कैसा है? काला है। 150 नंबर प्रश्न, नक्षत्र वन और सिद्धू कान्हू पार्क कहाँ स्थित है? तो रांची में। कहाँ स्थित है रे भाई? रांची में स्थित है। पलामू में प्रोजेक्ट टाइगर है ना, पलामू में प्रोजेक्ट टाइगर की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो 1972 ईस्वी में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पलामू अभ्यारण्य किस जिले में अवस्थित है? तो लातेहार में। नेक्स्ट, महुआडांड़ भेड़िया अभ्यारण्य, जहाँ भेड़िया अत्यधिक पाए जाते हैं और आजकल लेकिन है ना बहुत ही कम, है ना, मतलब कि ना मात्र की भेड़िया यहाँ उपस्थित हैं। और यह जो है महुआडांड़ भेड़िया अभ्यारण्य लातेहार में अवस्थित है, ठीक है। नेक्स्ट, तोप चांची अभ्यारण्य किस जिले में अवस्थित है? तो इसका जो है 1978 में इसकी स्थापना हुई थी, धनबाद में है। लावालोंग चतरा में है। लावालोंग अभ्यारण्य कहाँ है? चतरा में है। 1978 में इसका स्थापना किया गया था। महुआडांड़ 1976 में किया गया था। पलामू अभ्यारण्य 1976 में स्थापना हुआ था इसका। नेक्स्ट, इस प्रकार से प्रश्न है। और भी चलिए, कोडरमा माँ के पास कितना रुपए था? 85 रुपए। माँ के पास कितना रुपए था? 85।
है ना। कोडरमा अभ्यारण्य, कोडरमा, माँ को लेना है, माँ के पास कितना था? 85 रुपीज़ था। अभ्यारण्य किस जिला में है? कोडरमा में है। 85 यानी कि 1985 में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। पारसनाथ, पारस इक्यासी, पारस इक्यासी, पारस इक्यासी, डेट याद करने का बहुत ही अच्छा ट्रिक है। पारस इक्यासी, है ना, पारस भी आ रहा है, इक्यासी भी आ रहा है, तो 1981 ले लीजिएगा। और पारसनाथ अभ्यारण्य किस जिले में अवस्थित है? तो गिरिडीह में अवस्थित है। पालकोट, अरे कोट कितने का था? पालकोट अभ्यारण्य किस जिले में अवस्थित है? तो कोट कितने का है? नब्बे रुपये का। कोट कितने का है? नब्बे रुपये का, है ना। और यह कहाँ है? तो पालकोट अभ्यारण्य गुमला में स्थित है और यह 1990 में हुआ था। उधवा इक्यानवे, उधवा इक्यानवे, उधवा इक्यानवे, उधवा इक्यानवे, है ना। उधवा झील पक्षी विहार किस जिले में अवस्थित है? तो यह जो है साहेबगंज जिला में अवस्थित है। नेक्स्ट 160 नंबर प्रश्न, बिरसा जैविक उद्यान कहाँ है? ओरमांझी रांची में है। बिरसा जैविक उद्यान ओरमांझी रांची में सपही नदी के तट पर चकला या चपका में है और इसकी जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। नेक्स्ट, मगरमच्छ प्रजनन केंद्र मोटा रूका रांची में है। अरे मगरमच्छ कैसा था? मोटा था। मगरमच्छ कैसा था? मोटा था। मगरमच्छ प्रजनन केंद्र कहाँ है? मोटा रूका रांची में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, राजमहल जीवाश्म अभ्यारण्य कहाँ है? साहेबगंज में। सभी लोग जानते हैं। भारत का रूर प्रदेश किस राज्य को कहा जाता है? झारखंड को। झारखंड की दृष्टि से भारत का जो अग्रणी राज्य है कौन सा है? खनिज की दृष्टि से भारत का अग्रणी राज्य कौन सा है? झारखंड है। भारत में कुल खनिज का उत्पादन झारखंड का हिस्सा लगभग कितना प्रतिशत है? चालीस प्रतिशत। ये बहुत बार प्रश्न आ चुका है। नेक्स्ट, झारखंड में पाए जाने वाला लौह अयस्क किस प्रकार की चट्टानों से लौह, लौह जो है लोहा का धार बनता है? ये प्रश्न पूछा चुका जा चुका है कि जो लौह अयस्क है किस प्रकार की चट्टानें से निर्मित होती है, उत्पन्न होती है, निकलता है, कुछ भी होता है। तो देखिए लोहा में, लोहा जो टांगी होता है ना, जो टांगी होता है, टांगा होता है, किस चीज़ का होता है? लोहा का होता है। तो हंसुआ होता है किस चीज़ का होता है? लोहा का होता है। तलवार स्टील का भी होता है, लेकिन लोहा का नॉर्मली जो गांव में बनाता है और इसका धार पाया जाता है, धार, धार निकाला जाता है, ठीक ना। तो धार से याद कीजिएगा लौह अयस्क निकलता है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत का सर्वाधिक लोहा उत्पादक राज्य कौन सा है? नेक्स्ट यहाँ क्या है, भारत का सर्वाधिक लोहा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो देख लीजिए झारखंड राज्य है। नेक्स्ट प्रश्न, झारखंड में सर्वाधिक किस कोटि का लौह अयस्क पाया जाता है? हेमेटाइट। कौन सा? हेमेटाइट। नेक्स्ट, झारखंड का कौन सा खान एशिया की सबसे बड़ी खान है? नोआमुंडी की। कौन सा? नोआमुंडी की। आप लोग बोर ना होंगे क्योंकि इस बार आप मेहनत कर रहे हैं तो वो कभी ना कभी रंग लाएगा, ठीक है। आप जो है, आपका बस एम रहे एम पर, जो आपका एम है एकदम वहीं टिके रहे, तभी आप वहाँ पहुंचिएगा, बीच में कभी ना भटकिएगा। कार्य करने में आप सोच रहे हैं कि थोड़ा सा हम मूवी देख लेते, थोड़ा सा व्हाट्सएप चला लेते, थोड़ा सा इंस्टा चला लेते, ये सब चलाने से कोई फ़ायदा है नहीं। अगर आप 21 और 26 या 7 के बीच नौकरी नहीं ले पाते हैं ना, तो ज़िंदगी है ना बद से बदतर हो जाती है। क्योंकि ये जिसके पास संपत्ति होता है ना, आज का ज़माना ऐसा है, जिनके पास संपत्ति होता है उसी का पूछ होता है। पूछ यानी कि गाय का पूछ नहीं, पूछ मान सम्मान, है ना। संपत्ति गई, इज्जत भी गया और कोई इज्जत भी ना किया। तो दोस्तों आजकल प्यार के साथ संपत्ति भी बहुत ज़रूरी है। अपने फैमिली के साथ रहिए, अच्छे से रहिए, खुशी से रहिए, लेकिन संपत्ति भी बहुत ज़रूरी है। चलिए नेक्स्ट, तांबा उत्पादन एवं भंडारण की दृष्टि से झारखंड का जो प्रथम में कौन सा स्थान है? प्रथम है तांबा उत्पादन प्रथम। नेक्स्ट, भारत का सर्वाधिक अभ्रक उत्पादक राज्य झारखंड। भारत के उत्पादन में झारखंड का विश्व में कौन सा स्थान है? प्रथम स्थान है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, झारखंड में किस किस्म का अभ्रक पाया जाता है सर्वाधिक मात्रा में? तो मस्कोबाइट यानी कि रूबी अभ्रक पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चंस, कोयले के उत्पादन में एवं भंडारण की दृष्टि से झारखंड का भारत में कौन सा स्थान है? प्रथम स्थान है। नेक्स्ट 175 नंबर प्रश्न, भारत के कुल कोयला उत्पादन का कितना प्रतिशत भाग झारखंड में उत्पादित होता है? तो 33 प्रतिशत। कितना? 33 प्रतिशत। एक सौ छिहत्तर नंबर प्रश्न है, झारखंड को कृषि किस पर निर्भर करती है? तो मानसून पर। दोस्तों ये जो पीडीएफ बनता है बहुत ही मेहनत से बुक से पढ़ के बनाया जाता है, ठीक ना। जितने भी बुक है, तीन चार बुक को मिलाकर, है ना, ये जो पूरा बुक को डिटेल्स में पढ़कर ये एमसीक्यू बनाया जाता है, है ना। तो ये झारखंड की बुक से ही तीन चार बुक से मिलाकर बनाया गया है 600 एमसीक्यू। तो आप लोग ज़रूर प्यार दीजिए यार, बहुत आप लोग के लिए मेहनत किया जा रहा है, ओके। दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। ये नहीं बोलते हैं हम सब्सक्राइब करने के लिए कोई भी चैनल में नहीं बोलते हैं, क्योंकि जब अच्छा लगेगा तो आदमी खुद करेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड को कितनी भूमि कृषि योग्य है, है ना। झारखंड की कितनी, यहाँ को नहीं होगा की होगा, ओके। झारखंड की कितनी भूमि कृषि योग्य है? तो 38 लाख हेक्टेयर। नेक्स्ट प्रश्न, झारखंड में बोई गई भूमि का क्षेत्रफल कुल भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? तो बोया गया क्षेत्र का जो भौगोलिक क्षेत्र है वह तेईस परसेंट है, यानी ट्वेंटी थ्री परसेंट। झारखंड में कुल क्रियाशील ना जनसंख्या का लगभग कितना प्रतिशत भाग कृषि कार्यों में संलग्न है? सेवेंटी फाइव प्रतिशत। झारखंड को मुख्य खाद्य फसल कौन सी है? झारखंड की की सभी जगह को लिखा गया है यार। झारखंड की मुख्य खाद्य फसल कौन सी है? चावल है। कौन सी है? चावल। नेक्स्ट, उत्पादन की दृष्टि से झारखंड का दूसरी प्रमुख फसल कौन सी है? मक्का। नेक्स्ट, एक सौ बेरासी नंबर प्रश्न है, झारखंड में दलहन एवं तिलहन का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? तो यह पलामू प्रमंडल में होता है। नेक्स्ट, ज्वार एवं बाजरा का सर्वाधिक उत्पादन झारखंड के किस जिले में होता है? हजारीबाग। कहाँ होता है? हजारी। हजारी, ज्वार, बाजरा, रा सब में है, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट, झारखंड में मक्का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? मक्का का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? तो देख लीजिए, यह पलामू में होता है। कहाँ होता है? पलामू में। झारखंड में आलू का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? तो यह हजारीबाग में होता है। एक सौ पचासी नंबर प्रश्न है, झारखंड में कितने प्रतिशत कृषि योग्य भूमि को सिंचाई की सुविधा प्राप्त की गई है? तो ग्यारह प्रतिशत। नेक्स्ट, झारखंड में सिंचाई का मुख्य साधन क्या है? तो कुआं है। झारखंड में सिंचाई का मुख्य साधन क्या है? कुआं है। झारखंड में कुल सिंचित क्षेत्र के कितने प्रतिशत भाग पर कुओं द्वारा सिंचाई की जाती है? तो मात्र उनतीस पॉइंट फाइव प्रतिशत भाग पर। ओके, नेक्स्ट प्रश्न, झारखंड में कुल सिंचित क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भाग पर तालाब द्वारा, कितने तालाब द्वारा सिंचाई की जाती है? अट्ठारह पॉइंट आठ प्रतिशत। ओके, नेक्स्ट प्रश्न, जो नेक्स्ट प्रश्न है यह है एक सौ नवासी नंबर प्रश्न है, झारखंड के कुल सिंचित क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भाग पर नहर, है ना, नहर सत्रह, नहर सत्रह, ठीक है, नहर सत्रह, कितना है? नहर सत्रह। तो ये थोड़ा सा मिलता जुलता है। और इसका ट्रिक, तालाब, तालाब, तालाब में अठारह गो आदमी पानी पीने जाता है, बाघ, शेर, बकरी, सियार सब पानी, यानी अठारह गो आदमी तालाब में पानी पीने जाता है। नेक्स्ट, झारखंड में कुल संचित क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भाग पर नलकूप, नलकूप एट, नलकूप एट, यही याद कीजिएगा, नलकूप एट, तो आठ भागों द्वारा। झारखंड में कुल, भारत के कुल वनों का लगभग कितना प्रतिशत भाग पाया जाता है? तो three point three zero. Okay, Jharkhand में प्रति व्यक्ति वन कितना परसेंट है? Zero point zero eight hectare. एक सौ तिरानवे नंबर प्रश्न है, झारखंड के कुल वनों के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत हिस्सा सुरक्षित, संरक्षित एवं अवर्गीकृत कृत वनों का है? तो देख लीजिए, झारखंड में सुरक्षित वनों का प्रतिशत जो है सत्रह पॉइंट नाइन टू प्रतिशत है, संरक्षित वनों का जो प्रतिशत है सेवन फाइव यानी कि पचहत्तर पॉइंट थ्री थ्री प्रतिशत है और अवर्गीकृत वनों के जो प्रतिशत है वह सिक्स पॉइंट सेवन फाइव है। ओके, नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। झारखंड का सर्वाधिक वनाच्छादित, है ना, वनाच्छादित जिला कौन सा है? चतरा है। झारखंड का सबसे कम वनाच्छादित जिला कौन सा है? देवघर है। झारखंड में कितने राष्ट्रीय उद्यान एवं आश्रयणी है? तो एक जो है राष्ट्रीय उद्यान बेतला राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ छियासी में इसका स्थापना और ग्यारह वन्य जीव अभ्यारण्य है। बेतला झारखंड के किस पार्क को राष्ट्रीय का दर्जा दिया गया है? तो बेतला नेशनल पार्क। ठीक है, विश्व में सर्वप्रथम बाघों की गणना कब और कहां कराई गई थी? उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में बेतला नेशनल पार्क में। झारखंड के कुल क्षेत्रफल में वनों का प्रतिशत 29.76 प्रतिशत यानी उनतीस पॉइंट छिहत्तर। ओके, 200 नंबर प्रश्न है, झारखंड का सबसे प्रमुख वृक्ष कौन सा है और किस वृक्ष को पर्णपाती वनों का राजा कहा जाता है? ये आपका बहुत बार प्रश्न पूछा जा चुका है। तो किस वृक्ष को पर्णपाती वनों का राजा कहा जाता है? शाल को। ओके, नेक्स्ट 201 नंबर प्रश्न, दामोदर घाटी योजना किस नदी पर स्थित है? तो दामोदर नदी पर। ओके, दामोदर घाटी परियोजना किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? तो झारखंड और पश्चिम बंगाल। तो आप खाली जेपी याद रखिए, क्या रे याद रखिएगा, जेपी दामोदर, है ना, जेपी दामोद, जेपी दामोद, ऐसे याद कीजिएगा ना, जेपी दामोद। नेक्स्ट, दामोदर घाटी परियोजना के अंतर्गत कितने बांधों का निर्माण किया गया है? और ये सब ना आठ, ये सब सुपर फास्ट रिवीजन है तो ये नहीं कराया जाएगा कि आठ कौन कौन से हैं, बिकॉज आपको डिटेल्स देखना है। सारे क्लास धीरे धीरे कराए जा रहे हैं झारखंड के, और नागपुरी का भी क्लास पूरा करा दिया गया है, फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, कोई भी आपको पेड कोर्सेज खरीदने की ज़रूरत नहीं है। ओके, चलिए नेक्स्ट 204 स्वर्ण रेखा बहुउद्देशीय परियोजना किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? तो स्वर्ण रेखा बहुउद्देशीय परियोजना जो है, देखिए जेपीओ ना, जेपीओ यानी कि झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा। ओके, नेक्स्ट मयूराक्षी परियोजना किन राज्यों में चलाई जा रही है? तो झारखंड और पश्चिम बंगाल। कनाडा डैम कहाँ अवस्थित है? दुमका में। नेक्स्ट प्रश्न 207 नंबर प्रश्न क्या कहता है? सर्वाधिक जलप्रपात जिला, जलप्रपात वाला जिला, ओके कौन सा है? रांची है, बचपन से जान रहे हैं। झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? बूढ़ा घाघ। नेक्स्ट मयूराक्षी परियोजना के अंतर्गत दुमका जिले में किस स्थान पर डैम का निर्माण किया जा रहा है? तो मानसजोर डैम कनाडा सरकार के सहयोग से। बूढ़ा घाघ, नेक्स्ट, बूढ़ा घाघ जलप्रपात, बूढ़ा या लोघा घाघ, पाप नहीं है, यहाँ पाप नहीं होगा, घाघ है, ठीक है। जलप्रपात किस जिला में है? तो लातेहार में अवस्थित है। झारखंड का दूसरा सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? हुंडरू जलप्रपात है, जो कहाँ स्थित है? रांची में। ये सब सारे के डिटेल्स अगले कुछ देर में, कुछ देर के बाद आप खुद देखेंगे, सारे का डिटेल्स दिया हुआ है। ओके, 212 हुंडरू जलप्रपात किस नदी पर अवस्थित है? स्वर्ण रेखा नदी पर है। ओके, नेक्स्ट प्रश्न, दसम और गौतम धारा जलप्रपात किस जिला में अवस्थित है? रांची में। यह प्रश्न पूछा गया था लैब असिस्टेंट में, बहुत बार प्रश्न पूछा जा चुका है। 214 नंबर प्रश्न, दसम जलप्रपात किस नदी पर अवस्थित है? कांची नदी पर। 215 गौतम धारा जोन्हा जलप्रपात किस नदी पर अवस्थित है? राढ़ू नदी पर, है ना। और आपको अगर डिटेल्स में चाहिए तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा कि सर ये क्लास डिटेल्स में चाहिए, डिटेल्स में अपलोड कर दिए जाएंगे। ओके, नेक्स्ट, हिरनी जलप्रपात किस जिला में अवस्थित है? That's the test. Okay, class लेने से पहले टेस्ट ले रहे हैं कि आप कितना जानते हैं। जब क्लास लेंगे तो उस टाइम खाली माइंड रखिएगा। हिरनी जलप्रपात पश्चिमी सिंहभूम में है। हिरनी का पीछे, हमेशा पीछे जब हिरन भागता है, और हिरन का पकड़ाने का रीजन भी होता है, आप लोग भी जानते हैं, स्टोरी भी सुने हैं कि हिरन का पकड़ाने का रीजन एक ही है कि वह बार बार मुड़कर पीछे देखता है, यानी कि पीछे से हो गया पश्चिम, यानी हिरन जलप्रपात, हिरनी जलप्रपात कहाँ है? पश्चिमी सिंहभूम में। सदनी घाट जलप्रपात किस नदी पर है? शंख नदी पर। कहाँ? गुमला। नेक्स्ट, झारखंड का सर्वाधिक गर्म जलकुंड कहाँ है? सूर्यकुंड। मतलब कौन है, कहाँ नहीं, कौन है। और सूर्यकुंड किस जिले में अवस्थित है? हजारीबाग में। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। और यह प्रश्न कैसा लग रहा है दोस्तों, तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करेंगे। और आप देख रहे हैं ad Jharkhand classes के द्वारा, और पीडीएफ के लिए कांटेक्ट करें double eight six three double eight four two eight one. Nagpuri का पूरा क्लास अगर करना है तो फ्री ऑफ कॉस्ट करेंगे, क्योंकि अभी तक कोई यूट्यूबर या यूट्यूब पर अपलोड नहीं किया गया है नागपुरी लोक साहित्य और लोक, लोक संगीत का वन लाइनर और एमसीक्यू। ओके दोस्तों, तो जरूर आप लोग वीडियो देखेंगे। तेतुलिया है ना, तेतुलिया गर्म जलकुंड किस जिले में अवस्थित है? धनबाद में। नेक्स्ट, तपात पानी जलकुंड किस जिले में अवस्थित है? लातेहार में। दुआरी जलकुंड किस जिले में अवस्थित है? चतरा में। कावा जलकुंड किस जिले में अवस्थित है? हजारीबाग। झारखंड में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? लाल मिट्टी। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। अबरख मूल लाल ना, अबरख मूल को लाल मिट्टी की किन जिलों में पाई जाती है? तो हजारीबाग, कोडरमा में। नेक्स्ट प्रश्न, झारखंड में काली मिट्टी का विकास मुख्य रूप से किस क्षेत्र में हुआ? राजमहल ट्रैप। कहाँ है? देखिए साहेबगंज के इधर आसपास में है Rajmahal trap. Okay, next question चलते हैं।
झारखंड में बलुई मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार किस क्षेत्र में पाया जाता है? दामोदर घाटी क्षेत्र में। 228 नंबर प्रश्न, हजारीबाग तथा कोडरमा की अबरक पट्टी वाले क्षेत्र में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो अबरक प्रधान मिट्टी पाई जाती है। नेक्स्ट, झारखंड की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार क्या है? कृषि है। झारखंड की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार क्या है? कृषि है। नेक्स्ट, झारखंड में कृषि का स्वरूप क्या है? जीवनदायी है। 231 नंबर प्रश्न, धनबाद जिला किस नदी के तट पर स्थित है? दामोदर। कहाँ? दामोदर। धनबाद यानी कि धन वाला दामाद, ठीक है, धनबाद दामोदर। नेक्स्ट चलते हैं, कहाँ चला गया? नेक्स्ट चलते हैं प्रश्न की ओर। झारखंड की एकमात्र नदी जो स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में गिरती है तो स्वर्ण रेखा नदी है ना। कौन? स्वर्ण रेखा नदी। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या है? स्वर्ण रेखा नदी कहाँ से निकलती है? छोटा नागपुर पठार रांची के नगड़ी गांव से। झारखंड को किस नदी में, किस नदी के रेत में सोना पाया जाता था? है ना, स्वर्ण रेखा नदी। 235 नंबर प्रश्न, जुमारू रारू कांची खरकई एवं संजय किसकी सहायक नदी है? जुमारू रारू कांची खरकई संजय, जुमारू रारू कांची, जुमारू रारू, जुमारू रारू कांची खरकई संजय, जुमारू रारू कांची खरकई संजय। इस प्रकार से रटिए, आपको याद हो जाएगा। ये आपको रटना पड़ेगा, सहायक नदियां बहुत क्वेश्चन पूछ देता है। यह स्वर्ण रेखा नदी की सहायक नदियां हैं। 236 नंबर प्रश्न है, स्वर्ण रेखा एवं खरखई नदियों के संगम पर कौन नगर अवस्थित है? जमशेदपुर, ठीक है। दो सौ सैंतीस नंबर प्रश्न, उत्तरी कोयल नदी कहाँ से निकलती है? तो रांची का पठार के मध्य भाग पिस्का से। 238 नंबर प्रश्न है, औरंगा और अमानत किसकी सहायक नदी है? उत्तरी कोयल की। औरंगा और अमानत बहुत बार प्रश्न पूछा जा चुका है, ये वीवीआई प्रश्न है, जरूर आप वीवीआई वीक्यू है। ओके, औरंगा और अमानत किसकी सहायक नदियां हैं? तो यह उत्तरी कोयल नदी की है, ठीक है।
ले ला।
चलिए दोस्तों, तो ये जो है नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण कोयल नदी कहाँ से निकलती है? दक्षिणी कोयल नदी कहाँ से निकलती है? चलिए देख लेते हैं। दक्षिणी कोयल नदी कहाँ से निकलती है? छोटा नागपुर के पठार से निकलती है। कारो किसकी सहायक नदी है? वीवीआई है ना, वीवीआई लिख लीजिए, ये प्रश्न आते हैं। कारो किसकी सहायक नदी है? दक्षिण कोयल की, ठीक है। नेक्स्ट, मयूराक्षी नदी कहाँ से निकलती है? त्रिकुट पहाड़ देवघर से। मयूराक्षी नदी कहाँ से निकलती है? त्रिकुट पहाड़ देवघर से। गुमानी नदी कहाँ से निकलती है? राजमहल की पहाड़ी। और राजमहल की पहाड़ी कहाँ है? देख लीजिए, अगर ये ऐसे झारखंड है, ठीक ना, ये ऐसे इस प्रकार से झारखंड है, तो यहाँ देखिए साहेबगंज, अब यही राजमहल की पहाड़ी यही है। ओके, तो यहीं से गुमानी नदी निकलती है, ठीक है। ब्राह्मणी नदी कहाँ से निकलती है? दुधवा पहाड़ दुमका। दुमका देखिए इस जगह पे है, देवघर दुमका हम लोग पढ़ते थे। नेक्स्ट, झारखंड राज्य में गर्म जल कुंडों का जल त्वचा रोगियों के लिए लाभप्रद है क्योंकि इसमें खनिज लवण एवं गंधक मिला होता है। नेक्स्ट 245 नंबर प्रश्न, बांसलोई नदी कहाँ से निकलती है? बांस पहाड़ गोड्डा से निकलती है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं।
फल्गु नदी झारखंड को, फल्गु नदी को झारखंड में किस नाम से जानी जाती है? निरंजन या लीलाजन दोनों नाम से जानी जाती है। ओके, रामायण में किस नदी को सुमागधी कहा गया है? सकरी नदी को। नेक्स्ट, मैथन बांध का निर्माण किस नदी पर किया गया है? बराकर, है ना। थन जो होता है हमेशा सम यानी कि बराबर में होता है, जैसे गाय का थन देख लीजिए ना, बहुत थन। नेक्स्ट, चांडिल डैम दो सौ उनचास, चांडिल डैम किस नदी पर अवस्थित है? स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित है। दो सौ पचासवां नंबर प्रश्न, गंगा झारखंड के किस जिले से होकर गुजरती है? साहेबगंज जिले से होकर गुजरती है। तिलैया, है ना, दो सौ इक्यावन नंबर प्रश्न, तिलैया बांध का निर्माण किस नदी पर हुआ है? बराकर नदी। ये बहुत बार प्रश्न आ जा चुका है, ठीक है। नेक्स्ट दो सौ बावन नंबर प्रश्न, झारखंड के किस शहर में दामोदर घाटी निगम भूमि का संरक्षण डिवीजन है? तो यह हजारीबाग में है। नेक्स्ट, नेक्स्ट नंबर प्रश्न है, कोनार बांध का निर्माण किस नदी पर किया गया है? कोनार बांध का कोनार नदी पर। बोकारो बांध का निर्माण किस नदी पर किया गया है? बोकारो पर, ठीक है। बाल पहाड़ी, है ना, ये देखिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बाल पहाड़ी बांध का निर्माण किस नदी पर किया गया है? बराकर नदी पर किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट, बरमो एवं अय्यर बांध का निर्माण किस नदी पर हुआ है? दामोदर नदी पर। किस नदी पर? दामोदर नदी पर। पंचेत बांध का निर्माण किस नदी पर किया गया है? दामोदर और बराकर के संगम पर, जहां दोनों मिलती है संगम वही कहलाता है। प्रथम, भारत की प्रथम बहुदेशीय नदी घाटी परियोजना, है ना, दामोदर घाटी नदी घाटी परियोजना है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। दो सौ उनसठ नंबर, दामोदर घाटी परियोजना की रूपरेखा अमेरिका की किस योजना के आधार पर तैयार की गई है? तो टेनेसी घाटी योजना पर यह तैयार की गई है। दामोदर घाटी परियोजना की स्थापना कब की गई थी? 1948 में की गई थी। झारखंड को दक्षिणी सीमा के किस राज्य में लगी हुई है? तो उड़ीसा से, ठीक है। झारखंड के कौन कौन से जिला उड़ीसा सीमा को स्पर्श करती है? सिमडेगा, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला खरसावां, ठीक है। कौन सी रेखा झारखंड के बीच से होकर गुजरती है? कर्क रेखा। झारखंड का सबसे ऊंचा भूभाग पाट क्षेत्र कहलाता है। पारस नाथ पहाड़ी पाट क्षेत्र की औसत ऊंचाई कितनी है? 900 से 1100 मीटर। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन दो सौ पैंसठ नंबर, रांची और हजारीबाग का पठार यानी कि मध्यवर्ती पठार किस प्रकार के मैदान का अच्छा उदाहरण माना जाता है? तो उत्थित संप्रदाय मैदान है, ठीक है। रांची यानी कि हजारीबाग एवं रांची के पठार को एक दूसरे से अलग कौन करता है? तो दामोदर नदी। ये प्रश्न बहुत ही ज़्यादा वीवीआई है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, मध्यवर्ती पठार यानी कि दो सौ सड़सठ नंबर प्रश्न, मध्यवर्ती पठार यानी रांची एवं हजारीबाग के पठार की औसत ऊंचाई कितनी है? 600 मीटर। नेक्स्ट, रांची के पठार एवं सिंहभूम के पठार के मध्य कौन सी पहाड़ी स्थित है? पोराहाट की पहाड़ी स्थित है। झारखंड की सबसे ऊंची चोटी पारसनाथ की पहाड़ी समेत शिखर तेरह सौ पैंसठ मीटर की होती है। ठीक है, नेक्स्ट, राजमहल ट्रैप झारखंड के किस भाग में स्थित है? उत्तर पूर्वी भाग में। झारखंड का खनिज भंडार के नाम से किसे जाना जाता है? झारखंड का खनिज भंडार है ना, खनिजों का भंडार घर के नाम से जाना जाता है, किसे नाम से जाना जाता है? तो बताइए। देखिए छोटा नागपुर पठार को। छोटा नागपुर पठार किस प्रकार की स्थलाकृतियों द्वारा निर्मित हुई है? तो संप्रदाय धरातल एवं अवशिष्ट स्थलाकृतियों द्वारा। नेक्स्ट, छोटा नागपुर के पठार का कुल क्षेत्रफल कितना है? तिरासी हजार दो सौ सत्ताईस वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, छोटा नागपुर का पठार राज्य के कुल भूभाग का कितना प्रतिशत क्षेत्र घेरे में हुए है? तो सैंतालीस पॉइंट आठ प्रतिशत। नेक्स्ट, झारखंड की जलवायु कैसी होती है? तो उष्णकटिबंधीय मानसूनी होती है। नेक्स्ट, झारखंड में मुख्य रूप से कितने प्रकार के मौसम पाए जाते हैं? तीन, ग्रीष्म, वर्षा एवं शीत ऋतु। नेक्स्ट, झारखंड में सर्वाधिक वर्षा किससे होती है? तो यह जो होती है किसके द्वारा होती है? तो यह दक्षिण पश्चिम मानसून के द्वारा होती है। झारखंड का सबसे ठंडा स्थान कौन सा है? नेतरहाट। झारखंड का औसत औसत वार्षिक तापमान कितना है? ढाई सौ डिग्री सेल्सियस। और झारखंड में औसत वार्षिक वर्षा कितनी होती है? 140 सेंटीमीटर। झारखंड का सर्वाधिक गर्म स्थान कौन सा है? जमशेदपुर। दामोदर नदी कहाँ से निकलती है? छोटा नागपुर के पठार लातेहार के जिला टोली क्षेत्र से। झारखंड की सबसे बड़ी और लंबी नदी कौन सी है? दामोदर। बराकर, बोकारो, कोनार एवं भेड़ा किसकी सहायक नदी है? दामोदर नदी की। ठीक ना। वीडियो कैसा लग रहा है दोस्तों जरूर बताइएगा। एक एक वीडियो को मेहनत से बनाया गया है, एक एक क्वेश्चंस को। ओके, तो कमेंट सेक्शन में अच्छा लगेगा तो ज़रूर बताइएगा, और एक्सप्लेनेशन के साथ चाहिए तो उसके लिए अलग से अलग से वीडियो अपलोड कर दिए जा रहे हैं धीरे धीरे, part one, part two, one two three lesson करके, तो आप उसको उस क्लास को ज्वाइन करें। ठीक है, एडी झारखंड क्लासेस को ज्वाइन करें, जल्दी ही ज्वाइन करें। फ्री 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 आपको नागपुरी का क्लास मिल रहा है। ओके, फ्री झारखंड का भी फ्री मिल रहा है, फ्री एकदम total, not a paid course. Okay ना। झारखंड की कौन सी नदी बंगाल का शोक के नाम से जानी जाती है? दामोदर नदी, है ना। कौन? दामोदर नदी। ठीक है, झारखंड में लौह अयस्क किस प्रकार की चट्टानों? लोहा का धार बनता है, याद रहे लोहा का धार बनता है। झारखंड को प्रदूषित नदी कौन सी नदी है? दामोदर नदी। अब चलिए झारखंड की मिट्टियां से प्रश्न जो है, है तो देख लेते हैं। निर्माण की प्रक्रिया की दृष्टि से झारखंड में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? अवशिष्ट। ठीक है, झारखंड में पाई जाने वाली मिट्टी को कितने प्रकार में वर्गीकृत किया गया है? छह। झारखंड के किस क्षेत्र में बल पत्थर मिट्टी पाई जाती है ना? बल पत्थर मिट्टी यानी बालू वाला और पत्थर का जो मिक्स मिट्टी होता है किस क्षेत्र में पाई जाती है? तो राजमहल श्रेणी के निकट पाई जाती है। ओके, है ना, राजमहल श्रेणी के निकट। झारखंड के किस क्षेत्र में काली मिट्टी पाई जाती है? झारखंड के किस क्षेत्र में काली मिट्टी पाई जाती है? तो राजमहल एवं राजमहल पहाड़ी संथाल परगना में, है ना। दो सौ इक्यानवे है, लेटराइट मिट्टी झारखंड के कौन कौन जिले में पाया जाता है? तो रांची, पलामू, संथाल परगना का पूर्वी राजमहल क्षेत्र और सिंहभूम के ढालभूमि क्षेत्र। नोट, इसके लेटराइट मिट्टी के बारे में पढ़ लेते हैं। लेटराइट मिट्टी गहरे लाल रंग की तथा कंकड़ अधिकता होती है, लौह अयस्क की अधिकता के कारण जिससे कम उर्वरक मिट्टी होती है। इस मिट्टी में चावल तथा मोटे अनाज की खेती की जा सकती है और सिंचाई का साधन सहायता होते हैं। ने, नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, झारखंड किस क्षेत्र में जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है? झारखंड के किस क्षेत्र में जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है? पाकुड़ एवं साहेबगंज। लाल मिट्टी झारखंड में लगभग कितने परसेंट पाई जाती है? नाइन्टी परसेंट पाई जाती है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, लाल मिट्टी का रंग लाल किसके कारण होता है? फेरिक ऑक्साइड तथा बॉक्साइड की अधिकता के कारण। झारखंड के किस किस जिले या क्षेत्र में लाल काली मिश्रित मिट्टी पाई जाती है? तो यह सिंहभूम तथा धनबाद, है ना, सिंहभूम तथा धनबाद। नेक्स्ट, झारखंड के किस जिले में अभ्रक मूल लाल मिट्टी पाई जाती है? तो हजारीबाग और कोडरमा, ओके ना। लाल मिट्टी की उर्वरक शक्ति कम क्यों होती है? क्योंकि मिश एवं नीस होता है, मिस नहीं होगा नीस होगा, नीस एवं ग्रेनाइट के अवशेष से निर्मित होने के कारण, और दूसरा नाइट्रोजन, फास्फोरस और ह्यूमस होने की कमी के कारण। नेक्स्ट दो सौ अंठानवे नंबर प्रश्न है, लाल मिट्टी किस फसल के लिए उपयोगी मिट्टी है? ज्वार, बाजरा, रागी, गन्ना, मूली आदि। ओके, रा, ज्वार, बाजरा, रा, राई, गन्ना, मूली आदि। नेक्स्ट, झारखंड के किस मिट्टी को रेगुर मिट्टी के नाम से जाना जाता है? तो काली मिट्टी को। काली मिट्टी किसके खेती के लिए उपयुक्त होता है? कपास की खेती, है ना, कपास की खेती। नेक्स्ट चलते हैं, यह काले और भूरे रंग दोनों की होती है काली मिट्टी। झारखंड की ऐसी कौन सी मिट्टी है फिर पानी पड़ने पर चिपचिपी हो जाती है? तो काली मिट्टी। नेक्स्ट प्रश्न, लोहा, चूना, मैग्नीशियम तथा एल्युमिनियम का मिश्रण किस मिट्टी में पाया जाता है? काली मिट्टी में। 302 नंबर प्रश्न, बेसाल्ट के अध्ययन से निर्मित मिट्टी को क्या कहा जाता है? काली मिट्टी कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न, कपास की खेती के लिए अत्यंत उपयोगी कौन सी मिट्टी होती है? कपास की खेती के लिए अत्यंत उपयोगी मिट्टी कौन सी होती है? काली मिट्टी। नेक्स्ट, राजमहल के क्षेत्र में इस मिट्टी में धान और चने की खेती जमकर की जाती है। किसमें? यह काली मिट्टी में, लेकिन कपास की खेती के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयुक्त है। अब आंसर यही मारिएगा एग्जाम में। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न, झारखंड के किस क्षेत्र में रेतीली मिट्टी पाई जाती है? तो पूर्वी हजारीबाग और धनबाद में, है ना। चलिए अगला प्रश्न है, दामोदर घाटी क्षेत्र में मूलतः किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? फुसफुस बलुई मिट्टी। नेक्स्ट 306 नंबर प्रश्न है, जलोढ़ मिट्टी झारखंड के किस जिले में पाई जाती है? तो संथाल परगना के पाकुड़ तथा साहेबगंज क्षेत्र में। चलिए अब हम लोग जलोढ़ मिट्टी के बारे में पढ़ते हैं। झारखंड में पाई जाने वाली नवीनतम मिट्टी है यह। पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर तथा भांगर मिट्टी कहा जाता है और नवीन जलोढ़ मिट्टी को खादर मिट्टी कहा जाता है। चूना एवं पोटास की अधिकता होती है जलोढ़ मिट्टी में। नाइट्रोजन की बहुत कमी होती है। नेक्स्ट, धान एवं गेहूं के लिए अत्यंत उपयुक्त मिट्टी झारखंड की कौन सी मिट्टी है? तो जलोढ़ मिट्टी है। नेक्स्ट प्रश्न, अभ्रक मूलक मिट्टी झारखंड के किस क्षेत्र में पाया जाता है? कोडरमा, मांडू, झुमरी, तिलैया, बड़कागांव, हजारीबाग। ठीक है, नोट की ओर चलते हैं हम लोग। नोट ही बहुत ही वीवीआई है, है ना, यानी कि इस मिट्टी का रंग हल्का गुलाबी होता है, नमी के कारण कहीं-कहीं इसका रंग पीला हो जाता है। यह मिट्टी अत्यंत उपजाऊ होती है, लेकिन जल की कमी होने के कारण इस मिट्टी में कृषि कार्य संभव नहीं हो पाता। 309 नंबर प्रश्न, अपर्दित कगारों की मिट्टी किस क्षेत्र में पाई जाती है? तीव्र ढाल युक्त क्षेत्र में। नेक्स्ट, यह मिट्टी पतली, कौन सा मिट्टी? अपर्दित कगारों वाली मिट्टी, तीव्र ढाल वाली मिट्टी। और यह मिट्टी जो होती है पतली और पथरीली होती है, अत्यंत निम्न उर्वरता वाली मिट्टी होती है। ये जो अपर्दित कगारों की मिट्टी होती है ना, यह कैसी होती है? निम्न उर्वरता वाली होती है। जैसे खरबूजा, कुर्थी, मक्का की खेती इसमें अत्यधिक होती है। जो नदी के किनारे होता है ना, उस मिट्टी के बारे में बोला जा रहा है। ओके, उच्च भूमि की धूसर मिट्टी का विस्तार झारखंड के किस जिले में है? तो पलामू और गढ़वा के ऊंचे पठार क्षेत्र में है। नेक्स्ट, धातु धात्विक गुणों वाली या भौतिक गुणों से युक्त मिट्टी झारखंड के किस क्षेत्र में पाई जाती है? तो यह जो है पश्चिमी सिंहभूम का दक्षिण भाग में पाया जाता है। यह जो है धात्विक गुणों वाली मिट्टी का रंग हल्का लाल होता है, उर्वरक क्षमता बहुत ही कम होती है, है ना। नेक्स्ट, विषम जातीय मिट्टी झारखंड के किस क्षेत्र में पाई जाती है? ये सब जो वीवीआई प्रश्न है ना, आपको ये सब प्रश्न कहीं नहीं मिलेंगे। ओके, ध्यान से देखिए प्रश्न, बोर मत होइए, ठीक ना। बोर हो जाइएगा तो कैसे काम चलेगा। और अलग-अलग वीडियो देखना है तो अलग-अलग पार्ट में तोड़ा गया है इस वीडियो को, आप देख सकते हो। एक वीडियो जो मैप के साथ बताया जा रहा है वो मैप क्लास जो जरूर ज्वाइन करें, फ्री ऑफ कॉस्ट है। ज्वाइनिंग अभी एकदम 50% ऑफ, कुछ नहीं है, फ्री है यार, 50% ऑफ क्या है ना। चिकनी मिट्टी को और किस किस नाम से, स्थानीय नाम से जानते हैं? तो नगरा, गोबरा, हलमाद, हासा, केवाल ना। चिकनी मिट्टी को इतना, चिकनी मिट्टी से ना फेस ग्लोइंग होता है, बहुत ही ज़्यादा ग्लोइंग यानी कि चमकता है। और बाल में जब रूसी हो जाता है तो यही चिकनी मिट्टी से हम लोग इसको बोलते हैं केवाल मिट्टी लाओ नहाते हैं, ऐसा बोलते हैं। दोमट मिट्टी को और किस नाम से जाना जाता है? तो चरका, लोबो, आरा हासा, खेरसी, बाल सुंदर। नेक्स्ट प्रश्न 315, बलुई दोमट मिट्टी का दूसरा और किस नाम से जाना जाता है? तो बाला, गोरिस, गिटल हासा जरिया। ओके, झारखंड में ऊंची भूमि को टांड किस किस स्थानीय नाम से जानते हैं? तो दिहार, भीठा, बारी, बहारसी। यानी कि टांड को हम लोग, टांड को जो है क्या क्या नाम से जानते हैं? तो दिहार, भीठा, बहारसी, बारी। ओके, नेक्स्ट प्रश्न 317 नंबर, झारखंड में नीची भूमि दोन को और किस नाम से जाना जाता है? तो गहड़ा, बहियार, घोघरा, जाह, चौरी और कनारी इस नाम से जाना जाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न है, अब झारखंड की जलवायु आता है, है ना। झारखंड में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? तो उष्णकटिबंधीय मानसूनी। झारखंड का जो औसत तापमान होता है कितना है? 25 डिग्री सेल्सियस है। 319 नंबर प्रश्न है, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन एनआईडीएम यानी national institute of disaster management के अनुसार झारखंड राज्य के जलवायु को कितने भाग में वर्गीकृत किया गया है? तो तीन भागों में वर्गीकृत किया गया है। वह तीन भाग कौन-कौन से हैं? तो चलिए देखते हैं हम लोग वह तीन भाग कौन-कौन से हैं, है ना। तीन भाग जरूर देख लें कि कौन-कौन से हैं वो। तो यह जो है मध्यवर्त मध्य उत्तर पूर्वी, जैसे रामगढ़, बोकारो, धनबाद, रांची, हजारीबाग, कोडरमा, देवघर, दुमका, पाकुड़, गोड्डा, जामताड़ा, साहबगंज। और तीसरा जो है यानी कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है यही, इससे बहुत कम प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है, ये चीज़ आप याद रख लीजिए। पश्चिमी पठार का क्षेत्र है। और जो तीसरा है आपका है दक्षिण पूर्वी पठार, जैसे पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां। झारखंड में ग्रीष्म ऋतु का कार्य काल कब से कब तक होता है? तो मार्च से मध्य जून तक होता है। नेक्स्ट, झारखंड राज्य का वार्षिक औसत तापमान क्या है? 29 डिग्री सेल्सियस से 45 डिग्री सेल्सियस के बीच। झारखंड में सर्वाधिक गर्मी है ना, गर्मी होगा, गर्मी नहीं होगा, गर्मी वाला महीना कौन है? तो मई होता है। और ठंडा वाला जनवरी। ठंडा का जो होता है कौन सा महीना है? जनवरी। झारखंड का, झारखंड राज्य का सबसे गर्म स्थान कौन सा है? जमशेदपुर, 45 डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट, झारखंड में आम्र वर्षा कौन महीने में होती है? तो जल्दी बताएंगे। तो ये जो आम्र वर्षा होती है कौन से महीने में होती है? तो नार्वेस्टर। आम्र वर्षा किसे कहते हैं पहले ये जान लें। तो ये होता है जो आम्र वर्षा मई के महीने में होता है। कब होता है? मई के महीने में होता है। और मई के महीने में नार्वेस्टर के प्रभाव से तड़ित झंझा युक्त वर्षा होती है, इसे आम्र वर्षा कहते हैं। नेक्स्ट, झारखंड राज्य में वर्षा ऋतु कब से कब तक स्टार्ट हो जाता है, प्रारंभ हो जाती है? तो जून से अक्टूबर तक। नेक्स्ट, झारखंड में मुख्यतः कौन से मानसून द्वारा वर्षा होती है? तो दक्षिण पश्चिम मानसून पवनों के द्वारा वर्षा होती है। नेक्स्ट, झारखंड के मानसून की शाखाएं कितनी होती हैं? दो। पहला बंगाल की खाड़ी की शाखा और दूसरा अरब सागर की खाड़ी। व्याख्या, बंगाल की खाड़ी की शाखा से वर्षा अधिक होती है, है ना। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो है, झारखंड के मध्यवर्ती तथा पश्चिमी भाग में कौन सी शाखा द्वारा वर्षा होती है? तो दोनों द्वारा होती है, यानी बंगाल की और अरब सागर दोनों से। झारखंड के पूर्वी भाग में मुख्यतः किस खाड़ी शाखा द्वारा वर्षा होती है? तो बंगाल की खाड़ी द्वारा ये वर्षा होती है। झारखंड का कुल वर्षा, झारखंड का कुल वर्षा का कितना प्रतिशत जल वर्षा ऋतु में भरा हुआ है? तो 80 प्रतिशत। ओके, नेक्स्ट, झारखंड में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कितना है? नेतरहाट का पठार है, 180 डिग्री सेंटीमीटर से अधिक होती है। और कम वर, कम वर्षा वाला स्थान चाईबासा का मैदान है। कम वर्षा वाला स्थान कहाँ है? चाईबासा का मैदान है। नेक्स्ट, झारखंड में सबसे अधिक वर्षा वाला जिला कौन सा है? हजारीबाग। झारखंड में सबसे अधिक वर्षा वाला जिला कौन है? हजारीबाग। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। झारखंड राज्य में वार्षिक वर्षा का अंतराल कितना है? 100 से 200 सेंटीमीटर के बीच में। झारखंड में शीत ऋतु का प्रारंभ कब से कब तक होता है? तो नवंबर से फरवरी तक होता है। झारखंड राज्य में सर्वाधिक ठंडा महीना वाला स्थान समय जनवरी। नोट, सर्वाधिक ठंडा वाला स्थान नेतरहाट सेवन डिग्री सेल्सियस, फोर से सेवन डिग्री होता है, लेकिन एग्जाम में आप सेवन डिग्री मारिएगा, ठीक है। झारखंड का धरातलीय स्वरूप से देखते हैं क्वेश्चंस कुछ। छोटा नागपुर पठार की औसत ऊंचाई कितनी होती है? 760 मीटर। झारखंड की सबसे ऊंची चोटी समेत शिखर यानी कि पारसनाथ की पहाड़ी तेरह सौ पैंसठ मीटर चौवालीस सौ अठहत्तर फीट है। ओके, नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। पाट क्षेत्र यानी पश्चिमी पठार किस समुद्र तल से औसत ऊंचाई है? मतलब समुद्र तल से कितना औसत ऊंचाई है? 900 मीटर, लगभग 3000 फीट। झारखंड के तीन ऊंचे पठार कौन कौन से हैं? तो नेतरहाट पाट की ऊंचाई 1180 मीटर यानी कि अड़तीस सौ इकहत्तर फीट। गणेशपुर पाट की ऊंचाई, दूसरा जो है गणेशपुर पाट की ऊंचाई है है ना, ग्यारह सौ इकहत्तर फीट। ओके, नेक्स्ट जनीरा पाट की ऊंचाई ग्यारह सौ बयालीस मीटर। नेक्स्ट पाट क्षेत्र की आकृति कैसी है? त्रिभुजाकार है। नेक्स्ट पाट क्षेत्र के ऊपरी भाग को क्या कहा जाता है? टाड़। पाट क्षेत्र के ऊपरी भाग को टाड़ कहा जाता है। बाढ़ क्षेत्र के निचले भाग को क्या कहा जाता है? दोन कहा जाता है। बाढ़ क्षेत्र के निचले भाग को क्या कहा जाता है? दोन कहा जाता है। पाट क्षेत्र की प्रमुख पहाड़ियाँ कौन कौन सी है? सानू और सारू पहाड़ी है। पाट क्षेत्र से कौन कौन से नदी उद्गम स्थल भी है? तो शंख और कोयल नदी का। ओके, नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। तीसरी नुमा बारवे का मैदान झारखंड के किस क्षेत्र में पाया जाता है? है ना, तसरी, तसरी नुमा, सॉरी, तसरी नुमा बारवे, है ना, का मैदान झारखंड के किस क्षेत्र में पाया जाता है? पाट क्षेत्र में। रांची के पठार की औसत ऊंचाई, बहुत बार प्रश्न आ चुका है, वीवीआई इसको कर लीजिए। रांची के पठार की औसत ऊंचाई कितनी है? 600 मीटर, लगभग 1970 फीट है। रांची का पठार की आकृति कैसी है? चकोर है, है ना, कैसी है? चौकोर है, ठीक है।
रांची के पठार से कौन कौन से जलप्रपात निकलते हैं, जलप्रपातों का निर्माण होता है? तो बूढ़ा घाघ, लोगा घाघ, हुंडरू जलप्रपात, गौतम धारा, इस प्रकार के होते हैं। चाईबासा का मैदान की औसत ऊंचाई कितना होता है? डेढ़ सौ मीटर। चाईबासा की मैदान की औसत ऊंचाई कितनी होती है? डेढ़ सौ मीटर। नेक्स्ट प्रश्न, राजमहल की पहाड़ियां का औसत ऊंचाई कितना है? डेढ़ सौ से तीन सौ मीटर। ठीक है, तीन सौ इक्यावन नंबर प्रश्न है, हजारीबाग का पठार और रांची पठार के बीच कौन सा नदी बेसिन है बहती है? तो दामोदर नदी बेसिन बहती है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। यह प्रश्न कैसा लग रहा है कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करेंगे। ऊपरी हजारीबाग का पठार की औसत ऊंचाई कितना होता है? 600 मीटर, लगभग 19। लेकिन ये आप ना ख्यालती पुलाव में मत रहिएगा, ओके। जैसे आपका झारखंड यहाँ है, है ना, आपका जो झारखंड है, है ना, आपका जो झारखंड है यहाँ है, ये जो ऊपरी वाला पठार है ना नीचे की ओर है। हजारीबाग का जो निचला पठार है वो ऊपर है और ऊपरे वाला नीचे है, जस्ट अपोजिट है, याद रखिएगा। ऊपरी हजारीबाग का पठार जो है नीचे है, है ना, ये नीचे है। हजारीबाग का जो पठार है ऊपरे वाला नीचे है और नीचे वाला ऊपर है, ठीक ना। ऊपरी हजारीबाग का पठार नीचे वाले क्षेत्र में है। नेक्स्ट, निचला हजारीबाग पठार का जो औसत ऊंचाई होता है 450 मीटर, चौदह सौ छिहत्तर फीट लगभग है। तीन सौ चौवन नंबर प्रश्न, निम्न में से ऐसा कौन सा पठार है जो झारखंड का जो पायरोक्सी ग्रेनाइट से निर्मित हुआ है? ये एकदम इंपॉर्टेंट वीवीआई लिखिए, है ना, हैज मार्क दीजिए, स्टार मार्क दीजिए। पायरोक्सी ग्रेनाइट से निर्मित हुआ है निचला हजारीबाग का पठार जो ऊपर होता है, हजारीबाग का ऊपर वाले क्षेत्र में। नेक्स्ट, राजमहल की पहाड़ी बिहार के कौन से पहाड़ी क्षेत्र तक विस्तृत है, मतलब फैला हुआ है? तो कैमूर के पहाड़ी तक। नेक्स्ट, राजमहल पहाड़ी का विस्तार झारखंड के किस जिला में है? तो साहिबगंज, पाकुड़, गोड्डा, देवघर, दुमका। ओके, जैसे कि आप देखिए राजमहल पहाड़ी का विस्तार पूछ रहा है ना, तो मान लीजिए ऐसे है झारखंड, है ना, ठीक है, तो ऐसे है मान लीजिए झारखंड, और ये हो गया देवघर, दुमका, गोड्डा, साहेबगंज, पाकुड़, जामताड़ा। तो देख लीजिए किस किस है, साहेबगंज यहाँ बोला है, पाकुड़ है ना, गोड्डा, देवघर, दुमका, जामताड़ा में नहीं है, बस यही पांच को जिला में है, जामताड़ा में नहीं है। कहाँ नहीं है? जामताड़ा में, याद रखिएगा, सिर्फ जामताड़ा में विस्तार इसका नहीं है राजमहल पहाड़ी का। नेक्स्ट नंबर, राजमहल क्षेत्र में नुकीली पहाड़ियों का स्थानीय नाम क्या है? राजमहल पहाड़ियों में नुकीली पहाड़ियों का स्थानीय नाम क्या है? तो टोंगरी है। राजमहल क्षेत्र में गुंबदनुमा पहाड़ियों का नाम क्या है? डोंगरी है। ठीक है, झारखंड की नदियां के बारे में अब हम लोग पढ़ते हैं। झारखंड का नदियाँ, ठीक है, झारखंड का नदियाँ यानी कि झारखंड राज्य की गंगा नदी संरक्षण प्राधिकरण का जो गठन हुआ था 20 फरवरी 1900 यानी कि 2019 को हुआ था। इस प्राधिकरण का मुख्यालय जो है रांची में है और ये गंगा नदी प्राधिकरण का जो अध्यक्ष होते हैं मुख्यमंत्री होते हैं। अगर भारत में बोले तो भारत में गंगा नदी राज्य जो संरक्षण हुआ था कब हुआ था, ये कमेंट सेक्शन में आप कीजिए। और इसके जो अध्यक्ष होते हैं वह पीएम होते हैं, यानी कि हम लोग के प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, श्री नरेंद्र मोदी जी। इस प्राधिकरण का गठन इसलिए किया गया है ताकि प्रदूषण की रोकथाम, किसकी प्रदूषण? मेरा नहीं, गंगा नदी का। ओके, रोकथाम, नियंत्रण, अपशमन के उद्देश्य से झारखंड राज्य गंगा नदी संरक्षण प्राधिकरण का गठन हुआ है और यह झारखंड के साहेबगंज जिले से होकर गुजरती है। लगभग कितनी? तिरासी किलोमीटर यह गुजरती है। कितनी? तिरासी किलोमीटर की लंबी दूरी से गुजरती है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न जो है क्या कह रहा है देख लेते हैं। सोन नदी का उद्गम स्थल यानी कहाँ से निकलती है सोन नदी? मैकाल पर्वत की अमन अमरकंटक की पहाड़ी से। मुहाना कहाँ है? मुहाना मतलब होता है जहाँ अंतिम होता है। मुंह तो ऐसा लग रहा है कि जहाँ से प्रारंभ होता है, लेकिन जहाँ से प्रारंभ होता है नदी, झरना, ये सब उसको बोलते हैं हम लोग उद्गम स्थल। ओके, जहाँ से निकलती है उद्गम और जहाँ लास्ट होती है, जहाँ अंत होता है वह मुहाना कहलाता है। ये आप माइंड में नोट कर लीजिएगा। ओके, तो गंगा नदी से निकलती है, है ना, गंगा नदी में मिलती है, सॉरी गंगा नदी में इसका लास्ट होता है। सोन नदी की सहायक नदियाँ कौन कौन सी है? तो उत्तरी कोयल नदी, है ना। किस नदी का उपनाम सोनभद्र और हिरण्यवाह है? सोनभद्र और हिरण्यवाह किस नदी का उपनाम है? सोन नदी का। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। उत्तरी कोयल नदी कहाँ से निकलती है, यानी उद्गम स्थल कहाँ है? तो रांची का पठार का मध्य भाग पिस्का से। सोन नदी का जो मुहाना है यह सोन नदी यानी कि जो सॉरी उत्तरी कोयल नदी का जो मुहाना है सोन नदी है, यानी कि सोन नदी में उत्तरी कोयल नदी मिलती है। नेक्स्ट प्रश्न, उत्तरी कोयल नदी की सहायक नदियां कौन कौन सी है? औरंगा, अमानत, बूढ़ा नदी। ओके, नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न जो है पुनपुन नदी कहाँ से निकलती है? तो पुनपुन जो है पलामू से निकलती है और यह गंगा नदी में मिलती है, यानी कि इसका जो पुनपुन नदी का मुहाना है गंगा नदी में है। ओके, दरधा, नेक्स्ट दरधा और मोरहर नदी किसकी सहायक नदियां हैं? तो पुनपुन नदी की। ओके, पुनपुन नदी, पुनपुन नदी को और किस उपनाम से जाना जाता है? तो किकट और सुमागधी। किस नाम से जाना जाता है? किकट और सुमागधी। तीन सौ अड़सठ नंबर प्रश्न, अंतःसलीला झारखंड के किस नदी का उपनाम है? अंतःसलीला फल्गु नदी का है। सलीला यानी कि अंतःसलीला झारखंड के किस नदी का उपनाम है? अंतःसलीला यानी फल्गु नदी का। ओके, तीन सौ उनहत्तर नंबर प्रश्न है, पितृपक्ष के समय स्नान एवं पिंडदान झारखंड के किस नदी में किया जाता है? तो फल्गु नदी में। नेक्स्ट, निरंजना अथवा लीलाजन और मोहना नदी किस नदी की सहायक नदियां हैं? तो फल्गु नदी की। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम। झारखंड की एक ऐसी कौन सी नदी है जिसमें झारखंड में केवल उद्गम और अपवाह क्षेत्र बिहार राज्य में है? तो फल्गु। ठीक है, नेक्स्ट, सकरी नदी का उद्गम स्थल यानी कहाँ से निकलती है? तो उत्तरी छोटा नागपुर के पठार से। सकरी नदी की सहायक नदियाँ कौन है? क्यूल और मुरहर है। नेक्स्ट, रामायण में सुमागधी झारखंड के कौन सी नदी को कहा गया है? सकरी नदी को। नेक्स्ट, झारखंड में ऐसी कौन सी नदी है जो मार्ग बदलने में कुख्यात है? सकरी नदी। बहुत बार प्रश्न पूछा जा चुका है। चानन तथा पंचानन नदी का उद्गम स्थल कहाँ से निकलती है? छोटा नागपुर पठार से। नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न, झारखंड के कौन से नदी से पंचाने या पंचाने नदी का कहा जाता है? झारखंड के कौन से नदी को पंचाने या पंचानन नदी कहा जाता है? तो चानन नदी को। नोट है, चानन नदी को चानन क्यों कहा गया, पंचानन क्यों कहा गया? क्योंकि पांच धाराओं मिलकर यह नदी बहती है। नेक्स्ट, पंचानन नदी का मुहाना यानी अंतिम कहाँ होता है? तो सकरी नदी में। नेक्स्ट, बूढ़ा नदी कहाँ से निकलती है? महुआडार लातेहार से, यानी कि उद्गम स्थल है इसका। मुहाना कहाँ है इस नदी का? तो उत्तर कोयल नदी में। नेक्स्ट, झारखंड का सबसे ऊंचा ना बूढ़ा घाघ जलप्रपात का निर्माण झारखंड के कौन से नदी द्वारा हुआ है? बूढ़ा नदी द्वारा। औरंगा नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? किसको लोहरदगा। औरंगा नदी का उद्गम स्थल किसको लोहरदगा। नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न तीन सौ बिरासी नंबर प्रश्न, औरंगा नदी की सहायक नदियां कौन सी है? औरंगा नदी की सहायक नदियां कौन सी है? घाघरी, गोवा, नाला, घाघरी, सुकरी। ओके, नेक्स्ट, औरंगा नदी से कौन नदी में मिलती है? औरंगा नदी कौन नदी से मिलती है यानी मुहाना कहाँ है? तो उत्तरी कोयल में इसका मुहाना है। नेक्स्ट, अमानत नदी झारखंड के कौन से जिले से निकलती है? तो चतरा से। इस नदी का मुहाना उत्तरी कोयल नदी में मिलती है। जिंजोई, जमुनिया, खैरा, चाको, सलाही, पाटन, महिला किस नदी की सहायक नदियां हैं? तो अमानत नदी की सहायक नदियां हैं। नेक्स्ट, दामोदर नदी झारखंड के किस जिले से निकलती है? तो टोरी लातेहार से। नेक्स्ट प्रश्न, दामोदर नदी का मुहाना यानी कि अंतिम कहाँ है? तो हुगली में, पश्चिम बंगाल के कोलकाता के निकट होती है। ओके, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट प्रश्न, दामोदर की दामोदर नदी की झारखंड की लंबाई कितनी है? 290, यानी कि झारखंड में दामोदर लंबी नदी की लंबाई जो है झारखंड में 290 किलोमीटर है, लेकिन टोटल यानी कि कुल है ना, कुल जो है दामोदर नदी की कुल लंबाई पाँच सौ बानवे किलोमीटर यानी तीन सौ अड़सठ मील है टोटल, है ना। लेकिन झारखंड में कितना है? 290, है ना, कभी कहीं कहीं दो सौ बानवे भी देता है, लेकिन 290 मारिएगा, ठीक है। बंगाल का शोक और देव नदी झारखंड की किस नदी को जाना जाता है, किस नाम नदी का उपनाम है? तो दामोदर नदी का। झारखंड के कौन सी नदी रांची और हजारीबाग के पठार के बीच एक दामोदर नदी द्रोणी का निर्माण करती है? तो दामोदर नदी। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। बराकर, बोकारो, कोनार, जमुनिया, कतरी, भेड़ा कौन सी नदी की सहायक नदियां हैं? तो दामोदर नदी की। नेक्स्ट प्रश्न, झारखंड की सबसे लंबी और बड़ी नदी कौन सी है? दामोदर नदी। झारखंड का सर्वाधिक प्रदूषित नदी कौन सा है? दामोदर नदी। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। तीन सौ पंचानवे नंबर प्रश्न, जब दामोदर नदी धनबाद में प्रवेश करती है तो कौन सी नदी आकर मिलती है? जमुनिया मिलती है। अरे भाई नोट, दामोदर में पूर्व की ओर से पारसनाथ के क्षेत्र में आने वाली कटनी नदी मिलती है और चिरकुंडा के पास इसमें यानी दामोदर नदी में बराकर नदी मिलती है। ओके, यानी बराकर नदी कहाँ मिलती है? चिरकुंडा में। ओहो, देखिए बराकर में कहाँ मिलती है? यह बराकर नदी चिरकुंडा में मिलती है और कटनी नदी जो है पारसनाथ के क्षेत्र में मिलती है। नेक्स्ट, स्वर्ण रेखा नदी का उद्गम स्थल नगड़ी छोटा नागपुर। नोट है, स्वर्ण रेखा नदी का मुहाना यानी अंतिम बंगाल की खाड़ी में होता है। स्वर्ण रेखा की कुल लंबाई 470 किलोमीटर है। ठीक है, झारखंड की किस झारखंड की किस नदी में सोना का अंश पाया जाता है? स्वर्ण रेखा नदी। बंगाल की खाड़ी में स्वतंत्र रूप से गिरने वाला एकमात्र नदी झारखंड की कौन सी है? स्वर्ण रेखा नदी। नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न है, रांची में हुंडरू जलप्रपात का निर्माण कौन सी नदी करती है? तो स्वर्णरेखा नदी। 401 नंबर प्रश्न है, लालू यानी कि नदी जो नहा नामक स्थान पर कौन से जलप्रपात पर? जोन्हा, है ना, ये जोन्हा है। तो ये जोन्हा या गौतम धारा जलप्रपात। कांची नदी कौन से जलप्रपात का निर्माण करती है? दसम जलप्रपात। ओके, राढ़ू नदी के तोरांग रेलवे स्टेशन के पास यह स्वर्णरेखा नदी में मिलती है। नेक्स्ट 403 नंबर, बराकर नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो पद्मा हजारीबाग पठार से यह नदी निकलती है। नेक्स्ट, कौन सी नदी का उल्लेख बौद्ध और जन्म जैन धर्म साहित्य में मिलता है? तो बराकर नदी का। नेक्स्ट, झारखंड के कौन से नदी के तट पर गिरिडीह में जैन मंदिर तथा मैथन के पास कल्याणेश्वरी मंदिर पाया जाता है? तो बराकर। ओके, नेक्स्ट प्रश्न है, नेक्स्ट जो प्रश्न है, दक्षिण में कोयल नदी का उद्गम स्थल कहाँ है या नहीं, यह नदी कहाँ से निकलती है? तो नगरी से, रांची से निकलती है। कारो, उसरी, बरसोती किस नदी की सहायक नदियां हैं? तो दक्षिण कोयल की नदी है। दक्षिण कोयल नदी का मुहाना कहाँ है? शंख नदी ओडिशा में। 409 नंबर प्रश्न है, मयूराक्षी नदी, मयूराक्षी नदी झारखंड के कौन से जगह से निकलती है? त्रिकुट पहाड़ देवघर से। इस नदी का मुहाना हुगली पश्चिम बंगाल में है। नेक्स्ट, धोबाई, टिपरा, भामरी, पुसरो, गोड्डा किस नदी की सहायक नदियां है? मयूराक्षी नदी का। नेक्स्ट, झारखंड की कौन सी नदी नौकागम्य नदी है? तो मयूराक्षी। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। वीडियो कैसा लगा और क्वेश्चंस कैसा लग रहा है ये जरूर आप बताएंगे, ठीक है। झारखंड में किस नदी पर कनाडा के सहयोग से मानस चोर नामक बांध का निर्माण किया गया है? तो ये मयूराक्षी नदी के द्वारा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड में ब्राह्मणी नदी किस जिला से होकर गुजरती है? तो ये दुधवा पहाड़ दुमका से। इस नदी का मुहाना हुगली पश्चिम बंगाल में है। ब्राह्मणी नदी का जो कुल लंबाई है 480 किलोमीटर है। कितना है? 480 किलोमीटर है। गुमरो एरो झारखंड के किस नदी की सहायक नदियां हैं? तो मयूराक्षी नदी की। नेक्स्ट, शंख नदी का उद्गम स्थल यानी कहाँ से निकलती है? चैनपुर गुमला से। इस नदी का मुहाना दक्षिण कोयल में है, ठीक है। शंख नदी की कुल लंबाई कितनी है? 240 किलोमीटर है। नेक्स्ट, अजय नदी का उद्गम स्थल जो है मुंगेर बिहार से है। अजय नदी का उद्गम स्थल अथवा कहाँ से निकलती है? तो मुंगेर बिहार से यह निकलती है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग, है ना। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न जो है, सदनी घाघ जलप्रपात का निर्माण झारखंड के किस नदी से होती है? तो शंख नदी गुमला में। अजय नदी का मुहाना कहाँ है? भागीरथी कटवा पश्चिम बंगाल। पथरो और जयंती झारखंड के किस नदी का सहायक नदियां हैं? अजय नदी का। गुमानी नदी कहाँ से निकलती है? राजमहल की पहाड़ी से। गुमानी नदी का मुहाना कहाँ है? गंगा नदी पश्चिम बंगाल। ओके, मुहाना यानी कि जहाँ लास्ट होता है नदी। गुमानी नदी की सहायक नदियाँ कौन है? मेरेल, है ना। कौन है? मेरेल है। वीवीआई इंपॉर्टेंट प्रश्न। गुमानी नदी की सहायक नदियाँ मेरेल। बांस पहाड़ी गुड्डा नहीं है, गोड्डा से झारखंड की कौन सी नदी निकलती है?
तो कौन सी नदी? बांसलोई नदी निकलती है। कौन सी नदी निकलती है? बांसलोई नदी, ठीक है ना। नेक्स्ट, बांसलोई नदी का मुहाना कहाँ है? गंगा नदी, पश्चिम बंगाल। सजना नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? बुंडू तमाड़, रांची। झारखंड के किस नदी के अपवाह क्षेत्र में खूंटी में असुर सभ्यता के अवशेष मिले हैं? तजना नदी। कांची नदी कहाँ से निकलती है? तमाड़ से। कांची नदी का मुहाना या अंतिम कहाँ होता है? स्वर्ण रेखा मुरी में। रोरो नदी कहाँ से निकलती है? चाईबासा से। रोरो नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? चाईबासा से। रोरो नदी का मुहाना जो है कहाँ है? तो कारो नदी में है। कौन सी नदी में है? कारो नदी में है, ठीक है। नेक्स्ट, झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात बूढ़ा घाघ जलप्रपात एक सौ सैंतीस मीटर 450 फीट उत्तरी कोयल नदी पर स्थित है। नेक्स्ट, घाघरी, लोग, गौतम घाघ, मिर्चैया तथा कांति जलप्रपात झारखंड के किस जिला में अवस्थित है? तो यह लातेहार में स्थित है। चलिए ये सब जलप्रपात के बारे में थोड़ा नोट हम लोग कर लेते हैं। घाघरी जलप्रपात है ना, घाघरी जलप्रपात घाघरी नदी पर स्थित है, नेतरहाट में है ना, नेतरहाट में, ओके। लोघा जलप्रपात बूढ़ा नदी पर स्थित है। गौतम घाघ जलप्रपात महुआ डांड प्रखंड में स्थित 36 मीटर की है, 120 फीट का है, ओके। मिर्चैया जलप्रपात लातेहार के गारू प्रखंड में है। मिर्चैया जलप्रपात कहाँ है? लातेहार के गारू प्रखंड में। कांति जलप्रपात कहाँ है? सेन्हा गांव से 6 किलोमीटर की दूरी पर है। बलचौरा, सुखलदरी, गुंगा, झंझ, हेसातु, सतबहिनी जलप्रपात है ना, किस जिले में है? तो गढ़वा जिले में है। नेक्स्ट चौवालीस नंबर प्रश्न देखते हैं। बलचौरा जलप्रपात गोरकी प्रखंड के कन्हर नदी पर स्थित है, है ना। बलचौरा जलप्रपात गोरकी प्रखंड के कन्हर नदी पर स्थित है। सुखलदारी जलप्रपात कन्हर नदी पर स्थित है, 30 मीटर का है। सतबहिनी जलप्रपात सतबहिनी नदी पर द्वारा निर्मित हुई है। नेक्स्ट, हुंडरू, दसम, दासोंग भी, दसम को दासोंग भी बोलते हैं, ओके। जोन्हा यानी कि गौतम धारा, सोनुआ, सीता, तिरु, पंगुरा जलप्रपात झारखंड किस जिले में स्थित है? रांची में। ये सब जब जलप्रपात पढ़ा रहे हैं ना, उसमें सारे मैप पर बताएं, ओके। मैप का क्लास जरूर ज्वाइन करें, फ्री ऑफ कॉस्ट है। हुंडरू जलप्रपात, ये सब के बारे में चलिए नोट्स पढ़ लेते हैं। हुंडरू जलप्रपात जो है, हुंडरू जलप्रपात जो है झारखंड का दूसरा ऊंचा जलप्रपात है। इसकी ऊंचाई अंठानवे मीटर है ना, 321 फीट है। हंटर जलप्रपात स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित है। दसम जलप्रपात कांची नदी पर स्थित है। इसकी ऊंचाई ना, दसम जलप्रपात की ऊंचाई 40 मीटर यानी कि 130 फीट है। 10 धाराओं से मिलने के कारण इसे दसम जलप्रपात कहा गया है। जोन्हा जलप्रपात राढ़ू नदी पर स्थित है। कितना? राढ़ू नदी पर स्थित है, 17 मीटर छप्पन फीट की है। मान्यता यह है कि गौतम बुद्ध ने इस जलप्रपात में स्नान किया था। कौन सा? जोन्हा यानी कि गौतम धारा जलप्रपात। चलिए, सोनुआ जलप्रपात भांगड़ा प्रखंड में स्थित है। कौन सा? भांगड़ा प्रखंड में स्थित है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं।
सीता जलप्रपात के पास माता सीता का मंदिर है, ऐसा मान्यता था। पंचघाघ जलप्रपात झारखंड के किस जिला में स्थित है? खूंटी में, है ना। खूंटी में किनका जन्म हुआ था? उलीहातू में। कमेंट सेक्शन कर में कमेंट कमेंट करें जरूर, ठीक है। यह जलप्रपात बनाई नदी पर है। यह यानी कौन? हम नहीं, देख ले पंचघाघ, है ना। पंचघाघ जलप्रपात बनाई नदी पर स्थित है, हमेशा याद रखिएगा। ऊंचाई से गिरते समय पांच धाराओं में बढ़ जाती है, इसीलिए इसे पंचघाघ कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, घरघरिया और निंदी जलप्रपात झारखंड के किस जिले में स्थित है? लोहरदगा में। हेपाद, नागफेनी, सदनी, सदानी घाघ, प्रेमा घाघ, सिरका जलप्रपात किस जिले में पाए जाते हैं? गुमला में। नेक्स्ट, नागफेनी जलप्रपात शंख नदी पर स्थित है। नागफेनी जलप्रपात शंख नदी गुमला में स्थित है। सजनी घाघ जलप्रपात शंख नदी पर स्थित है, जो कि है ना, ये कितना है? सजनी जलप्रपात 60 मीटर की है, 200 फीट का है, ओके। इसका आकार सर्पाकार है, यानी कि सांप का आकार का, ओके। नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न जो है, प्रेमा घाघ जलप्रपात गुमला के रायडीह प्रखंड में है। कौन सा? रायडीह प्रखंड, ओके। सिरका जलप्रपात गुमला गुमला जिले के विशुनपुर प्रखंड में सेरका नदी पर स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न, केला घाघ तथा सुगा काटा घाघ झारखंड के किस जिला में स्थित है? सिमडेगा में, ठीक ना। सुगा काटा जलप्रपात शंख नदी पर स्थित है। सुगा काटा जलप्रपात शंख नदी पर स्थित है। गोवा, तमासीन, मालूदह, डुमेर सुमर, केरीदह जलप्रपात झारखंड किस जिले में स्थित है? चतरा में, ठीक है। नेक्स्ट, सूरजकुंड और बोकारो जलप्रपात किस जिला में है? झारखंड हजारीबाग में। रजरप्पा जलप्रपात झारखंड किस जिला में है? रामगढ़ में। चलिए, दामोदर एवं भैरवी नदी के संगम पर स्थित चार मीटर की यानी कि सबसे छोटी जलप्रपात यह रजरप्पा जलप्रपात है। नेक्स्ट प्रश्न है, बहुत ही धाकड़ होने वाले हैं ये MHA MAIRATHON CLASS, धाकड़ एकदम एक भी प्रश्न नहीं छूटने वाले हैं। मुंडी और भटिंडा जलप्रपात झारखंड के किस जिला में अवस्थित है? धनबाद में, मुंडी के खान के पास है। हिरनी ठाकरा और लुपुंगाटू जलप्रपात झारखंड के किस जिला में स्थित है? तो पश्चिमी सिंहभूम में। हिरनी जलप्रपात रांची चाईबासा मार्ग में स्थित है, सैंतीस मीटर की है, 121 फीट का है, जो कि गराहा यानी कि रामगहरा नदी पर स्थित है। ठाकुरा, ठाकुरा नहीं है, ठाकुरा है, ओके। जलप्रपात पश्चिम सिंहभूम में मनिहारी प्रखंड में बिदरी गांव में स्थित है। लुपुंगटू जलप्रपात चाईबासा के लुपुंगटू गांव में है। नेक्स्ट, धारागिरी जलप्रपात झारखंड के किस जिले में है? पूर्वी सिंहभूम के घाटशिला में स्थित है। नेक्स्ट, मोतीझरा जलप्रपात झारखंड के किस जिले में स्थित है? साहिबगंज में राजमहल पहाड़ी के क्षेत्र में अजय नदी पर स्थित है। इसकी ऊंचाई छियालीस मीटर है ना, डेढ़ सौ फीट है। नेक्स्ट प्रश्न, उसरी जलप्रपात झारखंड के किस जिले में है? तो गिरिडीह के उसरी नदी पर खंडोली पहाड़ स्थित है। गर्म जलकुंड मृत ज्वालामुखी या भूगर्भ में स्थित किससे संबंधित है? रेडियो सक्रिय खनिज से संबंधित है। गर्म जलकुंड किस प्रकार की शक्ति पाई जाती है? रोगनाशक शक्ति पाई जाती है। गर्म जलकुंड किस प्रकार के रोगों का इलाज करती है? गठिया, खून की कमी, चर्म रोग। नेक्स्ट, भारत का सर्वाधिक जल गर्म जलकुंड कहाँ पाया जाता है? तो झारखंड के हजारीबाग में सूर्यकुंड है, जैसे जिसका तापमान 80 यानी कि सूर्यकुंड जो है 80 डिग्री सेल्सियस और फारेनहाइट में 190 डिग्री फारेनहाइट, ये आप याद कर लीजिएगा, ये पूछ चुका है एग्जाम में। नेक्स्ट प्रश्न है चार सौ बावन, टाइगर, हरहद, काबा गर्म जलकुंड झारखंड के किस जिले में पाई जाती है? हजारीबाग में। नोट, टाइगर जलप्रपात जलकुंड बराकर नदी पर स्थित है। रानी महल, झुमका, भूमका, ताप न तापा पानी, झरिया पानी, ततलो, बारा झरना, नोनबिन गर्म जलकुंड झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो दुमका में स्थित है, है ना। रानी महल गर्म जलकुंड मयूराक्षी नदी के तट पर स्थित है। झुमका गर्म जलकुंड रानी महल के पास मोर नदी पर स्थित है। तपात पानी गर्म जलकुंड कुमरा के बाद मोर मयूराक्षी नदी पर स्थित है। झरिया पानी गर्म जलकुंड गोपी कांदर के पास है। जब हम लोग गोपी कांदर दुमका में गए थे तो गोपी कांदर में हम लोग इलेक्शन करवाए थे, ठीक है ना, मेरा ड्यूटी था वहाँ। ततलोई पलासी के पास भुरभुरी नदी पर स्थित है। बारा झरना गर्म जलकुंड बारा गाँव में स्थित है। नोनबिल गर्म जलकुंड केनाल गोटा के पास है। तेतुलिया और सुमन पानी गर्म जलकुंड झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो यह जो स्थित है धनबाद में स्थित है। कहाँ स्थित है? धनबाद में स्थित है, ठीक है। तेतुलिया गर्म जलकुंड दामोदर नदी के तट पर स्थित है। सुमन पानी गर्म जलकुंड बाघमारा प्रखंड में मोर नदी पर स्थित है। नेक्स्ट, ताता पानी गर्म जलकुंड झारखंड के किस जिला में स्थित है? लातेहार में। नेक्स्ट नोट है बरवाडीह प्रखंड में स्थित है। दुआरी गर्म जलकुंड झारखंड के किस जिला में है? चतरा में। शिवपुर सोता, बारामसिया, लडला उदय गर्म जलकुंड झारखंड के किस जिला में है? ये है पाकुड़ में। अब चलिए झारखंड के प्रमुख झील या तालाब पढ़ लेते हैं। तो झारखंड के झील तथा प्रमुख तालाब, झारखंड रांची तालाब के बीच में स्वामी विवेकानंद की प्रतिमा है। यह झारखंड के किस जिला में है? तो रांची में। कांके में है ना, कांके बंद झारखंड के किस जिला में स्थित है? तो रांची में। दुर्गा बांध है ना, काके बांध जो है कहाँ है? झारखंड किस जिला में स्थित है? रांची में। दुर्गा बांध झारखंड किस जिला में स्थित है? रांची में। डिमना, जयंती सरोवर, हुडको झारखंड किस जिला में है? तो यह ये बहुत बार प्रश्न पूछ चुका है, डिमना झील और हुडको झील कहाँ है, तो इस पर आप थोड़ा ज़्यादा प्रेशर मानिएगा, ठीक है ना। डिमना झील दानवा वन जीव अभ्यारण्य के पास है। जयंती सरोवर झील जमशेदपुर शहर के बीच में स्थित है। हुडको झील टेलको कॉलोनी के बीच में जमशेदपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हजारीबाग झील किस जिला में स्थित है, किसके द्वारा निर्माण किया गया है था? तो झारखंड हजारीबाग में ब्रिटिश सरकार द्वारा 1831 में बनाया गया था, है ना। चलिए नेक्स्ट जो है प्रश्न है, तोपचांची झील झारखंड के किस जिला में स्थित है और कितने एकड़ में विस्तृत है? धनबाद में है, 214 एकड़ में विस्तृत है। गरगा बांध झारखंड के किस जिले में है? बोकारो में, ठीक है। झारखंड के वन क्षेत्र वन रिपोर्ट 2019 के अनुसार झारखंड राज्य में कुल वन का क्षेत्रफल तेईस हज़ार छः सौ ग्यारह पॉइंट फोर वन वर्ग किलोमीटर, उनतीस पॉइंट सिक्स टू प्रतिशत। नेक्स्ट, झारखंड राज्य में प्रति व्यक्ति वन या पेड़ों का आच्छादन zero point zero eight hectare, बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है। झारखंड में सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जिला झारखंड में कौन कौन से है? पश्चिम सिंहभूम तैंतीस सौ छियासठ, लातेहार चौबीस सौ छः और चतरा सत्रह सौ सतहत्तर इतना वन क्षेत्र वाले हैं। और न्यूनतम वन क्षेत्र वाले जो जिला है कौन कौन से है, तो जामताड़ा 101 स्क्वायर किलोमीटर और देवघर 203 स्क्वायर किलोमीटर और ये है जो धनबाद 213 वर्ग किलोमीटर। सर्वाधिक वन प्रतिशत वाले जिला झारखंड में कितना है? वन प्रतिशत वाला जिला, तो लातेहार में सबसे ज़्यादा वन प्रतिशत आता है। ये प्रश्न कंफ्यूजन वाला होता है, तो इसे आप कंठ से रट लीजिएगा। चतरा में सैंतालीस पॉइंट एट जीरो होता है, पश्चिम सिंहभूम में छियालीस पॉइंट एट जीरो होता है। वन क्षेत्र वाले, न्यूनतम वन क्षेत्र वाले झारखंड में कौन कौन से जिला है?